नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। मैं आज आपको इतिहास में महाजनपद पढ़ाने वाला हूं, यानी कि महाजनपद के बारे में हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इससे पहले हम लोगों ने वैदिक एज पढ़ लिया है और वैदिक एज से पहले हम लोगों ने इंडस वैली सिविलाइजेशन भी पढ़ लिया है, यानी कि ये दो बड़े टॉपिक को हमने कवर कर लिया है। यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, तो उसको एक बार देख लीजिएगा आप अच्छे से, बेहतरीन तरीके से देखिएगा। और हम लोग महाजनपद की बात करते हैं। यहाँ पे देखिए, चीज़ों को आप रट्टा मारेंगे या याद करेंगे। मैं रट्टा मारने और याद करने की बात नहीं करूंगा। मैं कहूंगा क्या कि आप अरेंज कीजिए अपने माइंड में। कैसे अरेंज कीजिए, तो देखो मैं आपको छोटा सा बात बताता हूँ। पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन आया, यानी कि <clears throat> पहले हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात कर लिए, इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है, चलो ठीक है, ये इसका लिखने का मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन है, इसको मान लो, ठीक है, मान लो आपकी मैं यही लिखा हूं। उसके बाद हमने वैदिक एज की बात किया, यानी कि ये वैदिक एज की बात कर लिए। और वैदिक एज में हमने आपको ये बताया, इस बात को थोड़ा सा अच्छे तरीके से समझिएगा कि हमने दो भागों में वैदिक एज को बांटा। पूर्व वैदिक एज यानी कि ऋग वैदिक एज जिसको बोल देते हैं कभी कभी, ध्यान रखिएगा, किसी कभी कभी ऋग वैदिक एज बोल देते हैं। और दूसरा हमने बताया लेटर वैदिक एज यानी कि बाद के वैदिक एज जिसमें यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद की रचना। ये बातें हमने आपको उससे किया। मैं बस आपको थोड़ा सा सामने आपको लेकर के चलता हूँ, एक कनेक्शन बना के रखता हूँ। उसमें हमने आपको एक बात बताया था कि लेटर वैदिक एज में व्यापार यानी कि जो कृषि का उत्पादन हुआ अधिशेष हुआ और उससे व्यापार की प्रगति हुई, ये बात हमने आपको बताया था। और जब व्यापार की प्रगति वहां पे देखते हैं तो व्यापार कहीं ना कहीं तो एक अस्थायी जगह चाहिए, तो वहां पे शहरों का निर्माण कहीं ना कहीं एक शहर का बेस बनना शुरू हो गया। और वहां से, और लेटर वैदिक एज में एक और बात बताया था जो कि मैं आपको बता दूं, मैंने क्या कहा था, ऋग वैदिक एज में जन होगा, यानी कि मैं आपको थोड़ा सा एक वेन डायग्राम से बता दूं। मैंने कहा कि जन होगा, ठीक है, और जन होगा और ऋग्वेद में, और लेटर वैदिक एज तक आते आते बहुत सारे जन जो है ना जनपद में बदल जाते हैं, यानी कि जनपद हो जाते हैं। ये लेटर वैदिक एज की बात है, ये छोटे छोटे जन है और ये बड़ा जनपद है। और उसके बाद लेटर वैदिक एज के बाद एक बहुत बड़ा जो परिवर्तन आता है लोहे की खोज से, वहां पे महाजनपद यानी कि छोटे छोटे जनपद मिलकर के एक महाजनपद का निर्माण कर देते हैं। तो इस बात को समझिएगा, ये जन है, ठीक है, ये क्या है, जन है, और ये जो है ना ये जनपद है, जनपद है, और ये जो यहाँ पे मैंने बड़ा सा बनाया ये महाजनपद है। यानी कि अब जो है ना क्षेत्रफल, जो राजा शासन करता था उसका क्षेत्रफल बढ़ने लगा, राजा के प्रभाव के कारण बढ़ने लगा।
अधिशेष उत्पादन के कारण बढ़ने लगा, व्यापार के प्रगति के कारण बढ़ने लगा, जैसे भी हो, लेकिन अब क्षेत्रफल जो है ना बढ़ने लगा। तो यो जो महाजनपद आया यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है, ये महाजनपद बड़े एरिया को दिखाता है, जो छोटे छोटे जन और कुछ जनपद को मिलाकर के महाजनपद बना। अब हम महाजनपद के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं, इसके टाइम पीरियड के बारे में बात करते हैं। देखिए बड़ा सिंपल तरीके से समझिएगा, इसको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। जब आप इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करते हैं तो आप क्या देखते हैं कि ये लगभग 1750 ईस्वी के आसपास, सॉरी बीसी ईसा पूर्व के आसपास इसका जो क्या बोलते हैं अंतिम समय है, 1750 के आसपास का अंतिम समय है। और वैदिक एज जो 1500 बीसी से लेकर के 600 बीसी तक की बात की है, यानी कि 1500 से 1000 ऋग्वैदिक और 1000 से 600 लेटर वैदिक, ये बात हमने आपको किया। तो 600 बीसी जो आप देख रहे हैं ये वैदिक एज के लास्ट समय है, यानी कि उसके समाप्त होने का समय इतिहासकारों ने निर्धारित किया है। और ठीक उसी समय महाजनपद की शुरुआत होती है 600 बीसी में या छठी सदी में महाजनपद की शुरुआत होती है इसी समय में। और ये महाजनपद की शुरुआत जब यहाँ शुरू होती है तो यहाँ से चीजें आगे बढ़ना शुरू हो जाता है। और इसको अगर हम मैप पे देखें तो कुछ इस तरीके से हमें मैप समझ में आता है, ठीक है, <clears throat> कुछ इस तरीके से मैप समझ में आता है, आप बड़े गौर से देखिएगा, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा ग्राफ ले लिया हूँ, ठीक है, एक छोटा सा क्या ले लिया हूँ, ग्राफ। और इस ग्राफ को मैं एक छोटा सा पॉइंट बनाता हूँ। देखो ये हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन का ग्राफ है जो ऊपर की तरफ चढ़ता जा रहा है। क्यों ऊपर की तरफ क्यों चढ़ता जा रहा है? क्योंकि यहां तक यानी कि 1500, लगभग 1500 बीसी तक आते आते इसका डिक्लाइन भी होना शुरू हो जाता है। 1750 में ही डिक्लाइन शुरू हो जाता है, दरअसल 1750 बीसी में ही डिक्लाइन शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये ऊपर की तरफ है यानी कि शहरी सभ्यता है और ये IVC है, इंडस वैली सिविलाइजेशन है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और उसके बाद फिर एक डिक्लाइन नजर आता है, यहाँ पे एक डिक्लाइन नजर आता है। क्यों डिक्लाइन नजर आता है? इसलिए डिक्लाइन नजर आता है क्योंकि ये वैदिक एज है, जो डिक्लाइन वाला है ये वैदिक एज है। और ये डिक्लाइन इसलिए है क्योंकि शहरी शहरों से क्या हो गया, गांव की तरफ आना शुरू हो गया। और फिर ये चीजें ऊपर की तरफ जब बढ़ना शुरू होता है कुछ इस तरीके से, तो ये आज तक ऊपर बढ़ते जा रहा है। यानी कि ये जो आपको दिखाई दे रहा है डेवलपमेंट जिसको बोलते हैं, यानी कि महाजनपद कह सकते हैं। महाजनपद के बाद बौद्धों का एज आता है, बौद्धों के बाद मगध डायनेस्टी का एज आता है, मगध के बाद मौर्यों का डायनेस्टी आता है, मौर्यों के बाद शुंग कण्व आता है, कुषाण जैसे बड़े लोग आते हैं, कुषाण भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। फिर साउथ में सातवाहन जैसे लोग आते हैं, फिर इस तरीके से मध्यकालीन एज भी गुप्ता आते हैं, फिर मध्यकालीन एज शुरू हो जाता है और फिर आधुनिक यानी कि मॉडर्न एज शुरू हो जाता है। तो ये जो अप है, ये लगातार होते चला जा रहा है। तो बीच में जो ये जो डिक्लाइन है वैदिक एज, इसके बारे में हमने पढ़ा था। अच्छा, इसको डिक्लाइन हम मानते हैं। डिक्लाइन किस हिसाब से मानते हैं? डिक्लाइन व्यवस्था के हिसाब से मानते हैं, यानी कि शहरी जीवन से, यहाँ पे लिख देता हूं मैं, शहरी जीवन से ये ग्रामीण जीवन की तरफ चलने लगता है, इसलिए मैं यहाँ पे डिक्लाइन मानता हूं इसको, ठीक है। उसके बाद तो फिर चीजें आगे बढ़ना शुरू हो जाता है और जानते हैं कि महाजनपद में फिर से शहरों का निर्माण शुरू हो जाता है, ठीक है, फिर से। तो ये द्वितीय शहरीकरण है, महाजनपद द्वितीय शहरीकरण है। तो पहली शहरीकरण कौन है? तो पहली शहरीकरण आईबीसी है। पहली शहरीकरण कौन सा है? इंडस वैली सिविलाइजेशन है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा आप यहाँ पे एक बार कि जो चीजें यहाँ पे 1500 बीसी को यहाँ पे मैं मिटाता हूं, अगर इसको लिखना भी है मेरे को तो नीचे लिखना है, ठीक है, 1500 बीसी अगर लिखना भी है तो मेरे को नीचे लिखना है, ठीक है। तो ये यहाँ पे पॉइंट है, इसको आप समझिएगा इस ग्राफ के साथ जो हमने बनाया है, ठीक है ना। <clears throat> ये अप है, यानी कि ये आईबीसी का समय है जो शहरी है, ये डाउन है जो वैदिक एज का समय है जो ग्रामीण है, ये शहर ग्राम और डेवलपमेंट के हिसाब से है, ठीक है। और उसके बाद फिर से एक बार शहरों का निर्माण और चीज़ें आगे बढ़ती हुई चली जाती है, अंग्रेज आते हैं और हम आज़ाद होते हैं और हम आज पढ़ा रहे हैं, तो ये फिर से अप है और ये अप चलते जा रहा है, ठीक है। ये यहाँ पे कांसे का युग है, कांसे का युग है। वैदिक एज में तांबा और आगे चल करके लोहा, तो मैं इस जगह पे लोहा कहता हूँ क्योंकि जहाँ से लोहा का आविष्कार शुरू हुआ वहीं से व्यवस्था अप होना शुरू हुई, तो ये लोहा का आविष्कार कह सकते हैं। और लोहा के आविष्कार से व्यवस्था आगे, और आज भी ये लौह युगीन ही है, आज भी ये क्या है, लौह युगीन है। तो आप इस ग्राफ को अगर अच्छे तरीके से समझते हैं तो आप बेहतर तरीके से चीज़ों को कैरी करके ले जा सकते हैं, परेशानी नहीं होगा, रट्टा नहीं मारना पड़ेगा। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। इतिहास को ग्राफ पर उतारना शायद पहली बार मैंने ऐसा किया, शायद ही कोई ऐसा किया होगा। चलिए तो महाजनपद में हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं महाजनपद के बारे में। यहाँ पे एक बात बता दूं, मैं इस सबको मिटाता हूं और एक बात बता दूं कि महाजनपद में 16 महाजनपद की बात होती है। महाजनपद में कितने महाजनपद की बात होती है? तो 16 महाजनपद की बात होती है। महाजनपद 16 महाजनपद की बात होती है। किसके हिसाब से? तो एग्जाम के क्वेश्चन पूछा है अंगुत्तर निकाय के हिसाब से। इंग्लिश वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगा हिंदी इंग्लिश दोनों में। और ध्यान रखिएगा जो इतिहास एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे कुछ टर्म को हिंदी में लिखना आपके लिए एकदम जरूरी हो जाता है, नहीं तो चीजें गड़बड़ हो जाएंगी। तो अंगुत्तर निकाय के हिसाब से 16 महाजनपद है। और अंगुत्तर निकाय क्या है? बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, यानी कि बौद्ध साहित्य है, ठीक है, बौद्ध साहित्य है, बुद्धिस्ट टेक्स्ट है। अब वो 16 महाजनपद कौन कौन से है तो उसका मैं लिस्ट और उसकी राजधानी मैं बताऊंगा और इसके बारे में कुछ अलग कैरेक्टर ही बताऊंगा, ग्राफ के हिसाब से मैं बताने की कोशिश करूंगा। फिर से एक बार देखिए कौन कौन सा है 16 महाजनपद में, मैं फटाफट फटाफट अगर आपको कर दूं तो <clears throat> देखिए सबसे पहले चलते हैं the very important Magadh के बारे में। तो देखो ये मगध है, ठीक है, और जब मगध है तो मगध कहाँ है? मगध मुख्य रूप से बिहार का क्षेत्र में है मगध। तो अगर बिहार के क्षेत्र में मुख्य रूप से मगध है तो बिहार को ही हम एक बार कंप्लीट कर ले। तो ये अंग है, देखो ये अंग है, ये बिहार में ही है, भागलपुर का एरिया है, मैं सब बताते हुए चलूंगा, ठीक है। ये बज्जी है, यानी कि बिहार के वैशाली जिला के, यहाँ भगवान महावीर का जन्म हुआ था और मैं भी वैशाली जिला से हूँ, तो मैं इसको बिहार का कंप्लीट किया। उसके बाद देखिए मल्ल है, मल्लों की राजधानी कुशीनगर में भगवान महात्मा बुद्ध का क्या हुआ था, महापरिनिर्वाण हुआ था, ठीक है। ये कोसल, ये भी यूपी का जगह है, आप जानते हैं। ये काशी है, ये भी यूपी का जगह है, ये भी बात जानते हैं। उसके बाद आते हैं हम यहाँ पे आगे पंचाल, ये देखिए पंचाल है, ये कुरु है, कुरु का क्षेत्र जो है ना, पंचाल भी यूपी में है। कुरु का क्षेत्र जो आपको मिलता है वो हरियाणा और दिल्ली के क्षेत्र है कुरु, कुछ यूपी का भी क्षेत्र है। वत्स है, ये वत्स है, आप यहाँ पे देखिए चेद्दी त्रिपुरी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए अवंती, जो महाराष्ट्र मध्य प्रदेश में है, आज भी अवंती के नाम से आप जानते हैं, अवंती, अवंतिका, ठीक है। और इसकी राजधानी माहिष्मती, उज्जैनी, फिल्म देखा होगा आप लोगों ने। मत्स्य, ये राजस्थान का क्षेत्र है, मैं सब बताते हुए चलूंगा, ठीक है। शौरसेन, शौरसेन है। और यहाँ पे देखिए जो एकदम अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर पर गंधार, ठीक है, गंधार है, कंबोज। तो ये जो कहानी है इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा ये। और सबसे नीचे साउथ में एक था अपना अस्मक, साउथ में जो महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश का इलाका, साउथ में हमारा था अस्मक एक, ठीक है। तो ये जो आप यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये सारे महाजनपद थे। कुछ महाजनपद को मैंने दिखाया और भी महाजनपद के बारे में बात हम आपसे करेंगे। कुछ मैप मेरे सामने में था तो मैंने इसको यहाँ पे दिखा दिया है, ठीक है। आप लोग वीडियो देख करके एक बार देख लीजिएगा कि हमने क्या क्या बात किया है। चलिए, महाजनपद के उदय का कारण क्या था, तो ये बात हमने आपको बताया कि महाजनपद के उदय का कारण लोहे का प्रयोग, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है लोहे का प्रयोग। जो मैंने आपको बताया कि देखो यहां से लोहे का प्रयोग शुरू होता है, तो इस वजह से मैंने बताया कि लोहे का प्रयोग बहुत इंपॉर्टेंट है महाजनपद के उदय में। उसके बाद हम क्या देखते हैं, कृषि का अधिशेष। ये भी बात मैंने बताया कि कृषि का अधिशेष से व्यापार की प्रगति हुई, तो व्यापार की प्रगति और व्यापार की प्रगति कहीं ना कहीं शहरों का निर्माण किया, तो नगरों का उत्थान हुआ, नगरों के उत्थान से क्या हुआ, सिक्कों का भी प्रचलन हुआ, आहत सिक्के जो आते हैं तो वो भी यहाँ पे ध्यान रखिएगा, और व्यापारिक मार्गों की खोज हुई। तो ये सारे कारण है जो कि उदय का कारण होता है, महाजनपद के नए नए शहरों के उदय का कारण होता है, बड़े बड़े साम्राज्यों के उदय का कारण होता है। तो एक बात समझ लीजिएगा, लोहा बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं इसको ऐसे करके बताऊं एक छोटा सा मैप से, तो लोहे के खोज ने कृषि को बढ़ावा दिया। लोहे के खोज ने क्या किया? कृषि को बढ़ावा दिया। पूरी बात को अच्छे तरीके से समझिए, मैं अच्छे से मैप पे बनाता हूं, ठीक है, अच्छे से मैप पे बनाता हूं, पूरी बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। चलिए इसको भी रहने देता हूं। लोहे के खोज ने, ठीक है, कृषि को बढ़ावा दिया। कृषि को क्या किया? बढ़ावा दिया। और कृषि जब ज्यादा बढ़ा तो कृषि में अधिशेष उत्पादन हुआ। अधिशेष उत्पादन का मतलब यह होता है कि सरप्लस उत्पादन हुआ, ज्यादा उत्पादन हुआ, और ज्यादा उत्पादन से उसको बेचने की बात हुई, यानी कि व्यापार की बात हुई। तो हम व्यापार की बात करेंगे, यानी कि व्यापार की बात हुई। और व्यापार जब चलने लगा तो उसके लिए, व्यापार के लिए क्या चाहिए? दो तरीके की बात, सिक्का चाहिए क्योंकि खरीद बिक्री के लिए, तो सिक्कों का भी प्रचलन हुआ, सिक्के भी चले, और सिक्के चले, व्यापार का क्या बोलते हैं, उत्थान हुआ। तो नए नए नगरों का विकास हुआ, नए नए नगरों जो कि सेकंड शहरी कहते हैं, शहर जिसको बोल सकते हैं, नए नए शहरों का निर्माण हुआ। और शहरों के निर्माण होने से व्यापारिक मार्ग भी खोजे गए। इस कौन सा मार्ग? व्यापारिक मार्ग, ये व्यापारिक मार्ग भी खोजे गए। अब इसको मैं एक साइकिल से बता दूं तो लोहे के उत्थान ने कृषि का उत्थान दिया, अधिशेष उत्पादन हुआ, व्यापार का बढ़ावा मिला, सिक्के की खोज हुई, नगरों का उत्थान, व्यापार से भी नगरों का उत्थान, यहाँ भी चलेगा और ये भी चला। और नगरों का उत्थान हुआ तो नगर तक पहुंचने के लिए क्या चाहिए? रास्ता चाहिए, तो व्यापारिक मार्ग बना। तो ये जो पूरा का पूरा कहानी है जिसको आप यहाँ पे समझ रहे हैं, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। और ये पूरी बात किसके लिए हम बोल रहे हैं यहाँ पे, मैं यहाँ पे दूसरे कलर से लिख दूं, ये पूरी बात हम बोल रहे हैं महाजनपद के लिए, ये पूरी बात बोल रहे हैं। बेटा इस तरीके से मैप बना करके और इस तरीके से साइकिल बना करके शायद ही आपने कभी पढ़ा होगा महाजनपद को लेकर के, और इस तरीके से आपने मैप में शायद ही कभी पढ़ा होगा कि हम आईवीसी को ऊपर लेके चलते हैं, फिर हम वैदिक एज को नीचे लेके चलते हैं क्योंकि ग्रामीण व्यवस्था हो जाती है, और फिर यहाँ से जब लोहे का उत्पादन शुरू हो जाता है इस जगह पे तो फिर एकदम अप जो होता है वो आज तक ही अप और अप है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये समझ में आ गया उदय का कारण क्या हुआ, मैंने अच्छे तरीके से समझा दिया, इसको खूब बार बार देखिएगा और मुझे लगता है कि आपके दिमाग में खोपड़िया में बैठ गया होगा जब हम साइकिल आपको बना दिए हैं तो, और उस साइकिल को बार बार देखिएगा, खोपड़िया को अच्छे से खोल के रखिएगा। चलिए अब महाजनपद की बात अगर हम करें तो हम क्या देखते हैं कि महाजनपद की शुरुआत कब होती है, तो 600 बीसी, जो कि बात हमने आपको पहले बताया, 600 बीसी में महाजनपद की शुरुआत होती है और इस समय नगरों का विकास हुआ। तो ये दूसरे नगरीकरण का एक काल कहा जाता है और ये एग्जाम का क्वेश्चन बहुत बार पूछा है, बहुत बहुत बार पूछा है, ये भी VVI है, बहुत बार पूछा है। और पहले नगरीकरण किसको कहेंगे, फर्स्ट नगरीकरण किसको कहेंगे, तो फर्स्ट नगरीकरण करेंगे IVC। एक बार क्या है कि एक लड़का मतलब साथी है हमारा, तो उन्होंने हमसे क्वेश्चन पूछ लिया। क्या क्वेश्चन पूछ लिया कि पहले नगरीकरण और दूसरे नगरीकरण में क्या अंतर है। अब क्या है, कि ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं कि पहले नगरीकरण और दूसरे नगरीकरण में क्या अंतर है। अगर आपने मेरा क्लास अच्छे से किया हो, ध्यान से सुना होगा, तो आप खुद बता देंगे कि क्या अंतर है। कमेंट में लिख के बताइए कि पहले नगरीकरण और दूसरे नगरीकरण में क्या अंतर है। एक एक वर्ड के कमेंट बताइएगा, वर्सेस करके लिखिएगा, पहले नगरीकरण वर्सेस दूसरे नगरीकरण। देखते हैं कितने बच्चे कमेंट करते हैं। अगर आप हमें देखते हैं, हमें पसंद करते हैं, तो आप हमें कमेंट जरूर करेंगे। और दोनों में अंतर है, ठीक है, इस बात को समझिएगा। और मैंने अच्छे से समझा दिया है दोनों को, पहले नगरीकरण और दूसरे नगरीकरण, ठीक है। चलो आगे, बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय के अनुसार कितने महाजनपद है? 16 महाजनपद। इसकी बात हम लोगों ने कर लिया, कुछ मैप पे मैंने दिखाया भी था महाजनपद को। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, परेशान नहीं होगा, ना इंग्लिश वाला परेशान होगा ना हिंदी वाला परेशान होगा, मैं आपको बता देता हूं बेटा, ठीक है। और आपके पीडीएफ में भी हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है आपको और ना होनी चाहिए। कमेंट कोई नहीं करेगा सर इंग्लिश में पढ़ाइए हिंदी में पढ़ाइए, चलो ठीक है। उसके बाद हम लोग बात कर रहे थे कि जैन साहित्य भगवती सूत्र के अनुसार भी 16 महाजनपद है, यानी कि बौद्ध साहित्य अंगुत्तर निकाय के अनुसार 16 महाजनपद है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तो MVVI है, मतलब MVVI एक और M लगा देते हैं, MMVVI है कि बौद्ध क्या बोलते हैं ग्रंथ अंगुत्तर निकाय के अनुसार 16 महाजनपद है, MMVVI है। लेकिन क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, लेकिन जैन ग्रंथ भगवती सूत्र के हिसाब से भी 16 महाजनपद है। दोनों के नामों में अंतर है, कोई दिक्कत नहीं है। जैन अपने तरीके से बात करते थे, बौद्ध अपने तरीके से। बौद्ध पाली भाषा का उपयोग करते थे, जैन मगधी भाषा का उपयोग करते थे, जो आगे अभी आप देखेंगे, जिसको हम अभी पढ़ाने वाले हैं आपको। अधिकतर जो महाजनपद था वो विंध्य क्षेत्र के नॉर्थ में था, विंध्य क्षेत्र के उत्तर में। अब इस बात को आप मैप से ही समझ सकते हैं। कैसे मैप से समझते हैं आपको मैं बता देता हूं। इस बात को मैं अभी मैप से समझाता हूं। पहले आप देख लीजिए कि कौन कौन सा महाजनपद सबसे इंपॉर्टेंट है। तो मगध, अवंती, कोसल सबसे शक्तिशाली महाजनपद है, और अंत में मगध सबको जीत लेता है, सारे महाजनपद को जीत लेता है, और पूरे भारत में सिर्फ मगध और मगध ही रहता है। और आप जानते हैं अशोक महान का साम्राज्य कितना बड़ा था, कितने दूर में फैला हुआ था, इस बात को आप अच्छे तरीके से जानते हैं। अब हम लोग जब बात कर रहे हैं तो सबसे लास्ट में जो हमने बात किया कि सिक्कों का निर्माण, जो हमने सर्कल में बताया था, तो इसी समय सिक्कों का निर्माण होता है। आहत सिक्के, पंच मार्क्ड क्वाइंस की शुरुआत होती है। और ये क्वेश्चन एग्जाम का बनाएंगे, पंच मार्क की शुरुआत कब हुई, तो ऑप्शन में अगर बौद्ध एज they दे तो भी सही चलेगा, ऑप्शन में अगर महाजनपद दे दे तो भी सही चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि महाजनपद के समय ही भगवान बुद्ध और भगवान जैन जैसे लोगों का जन्म होता है, जो बात हमने यहाँ पे लिखा हुआ है आपके बोर्ड पे हिंदी इंग्लिश दोनों में। तो इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा कि यहाँ पे देखिएगा, इस काल में जनपद महाजनपद साम्राज्य में परिणत हुआ। क्या बताया मैंने, जनपद है ये और ये महाजनपद हो गया। और जनपद से पहले क्या बताया, ये जन है और ये जनपद है, ठीक है। इसी तरीके से जन है, जनपद है और ये एक महाजनपद है, ऐसे समझ लो, ठीक है। तो इस बात को समझिएगा, ये जन है, ये जनपद है और ये महाजनपद है, ठीक है, चलो इसको मैं पहले बता दिया है, बार बार बताने से, ठीक है। चलिए, कुछ जनपद अकेले ही महाजनपद बन गए, जैसे मत्स्य, काली, काशी, कौशल वगैरह। कुछ आसपास के छोटे छोटे जनों और जनपदों से मिलकर बनाया, जैसे मगध, अवंती जो जीत लेता है एक दूसरे को, कुछ आपसी तालमेल से बना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, यहाँ पे देखो the most important point कि भगवान बुद्ध, यहाँ पे मैं दूसरे कलर से कर दूं कि भगवान बुद्ध और भगवान महावीर जैसे लोगों का जन्म इसी समय होता है, इसी समय होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझ गए ना। ये एग्जाम में पूछे नहीं पूछे फर्क नहीं पड़ता है, आप ये जाने कि इस समय भगवान बुद्ध और भगवान महावीर का जन्म हुआ है और भगवान बुद्ध भगवान महावीर हमारी व्यवस्था को, हमारी संस्कृति को, हमारे दर्शन को और भारतीय पूरी जो एक कहानी है उसको किस तरीके से प्रभावित किया है, और इतना प्रभावित किया है जिसका कोई हिसाब नहीं है। मतलब हम गर्व से कहते हैं कि हम बौद्ध और जैन के धरती वाले लोग हैं, यानी कि हम अहिंसा वाले लोग हैं और हम भाईचारे वाले लोग हैं, हम समानता वाले लोग हैं, भेदभाव वाले लोग नहीं है, और उतना ही ज़्यादा हमारे यहाँ है। लेकिन कोई बात नहीं, भगवान बुद्ध और भगवान महावीर को पढ़े तो अच्छे से। चलिए ठीक है, कुछ महाजनपद में राजतंत्रात्मक शासन था और वो महाजनपद था कौन, सबसे बड़ा बज्जी। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैं आपको एक बात बता दूं, आगे लेकर के चलूं, ये महाजनपद है, ठीक है, जो तस्वीरें हमने पहले ही बताया था। बज्जी एक ऐसा महाजनपद है जिसके बारे में मैं आपको बता दूं, यहाँ पे देखिए, जिसकी राजधानी वैशाली है, ठीक है। मैं आपको लिख दूं तो बज्जी जिसकी राजधानी कहाँ थी, वैशाली। अब चूंकि मैं वैशाली से हूं तो मैं इसके बारे में थोड़ा सा बात करूंगा, ठीक है। वैशाली, और वैशाली पूरे दुनिया का सबसे पहला गणतंत्र है, है ना, पहला गणतंत्र है, यानी कि यहाँ के राजा का चुनाव लोगों के द्वारा किया जाता था। इस बात को आप समझिए, पहला गणतंत्र है बज्जी, जिसकी राजधानी वैशाली। और वैशाली एक ऐसा जगह है जहां पे भगवान बुद्ध ने महिलाओं को एंट्री दिया था अपने संघ में। ये पहला ऐसा जगह है वैशाली। पूरे भारत में वैशाली पाटलिपुत्र के बाद सबसे ज्यादा फेमस जगह हुआ करता था व्यापार, वाणिज्य और शहर के रूप में, पाटलिपुत्र के बाद। लेकिन पाटलिपुत्र के पतन के साथ वैशाली का भी पतन हो जाता है और आज वैशाली तो बहुत कम लोग जानते हैं। वैशाली के जगह पे हाजीपुर जैसे शब्दों का शायद प्रयोग आप लोगों ने सुना होगा, नहीं सुना होगा तो कोई बात नहीं है, लेकिन वैशाली आज भी बिहार का एक जिला है, ठीक है। चलो, तो पहला गणतंत्र है। और एक और वैशाली के बारे में बहुत अच्छा बात है, वो क्या है, आम्रपाली। अगर नाम आप लोगों ने सुना होगा, सीरियल वगैरह बने हैं टेलीविजन पे आप लोग, तो आम्रपाली यहीं की रहने वाली थी और आम्रपाली नगर वधू थी। इसके बारे में कहा जाता है कि ये संसार की सबसे खूबसूरत महिला थी। और उस समय एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि महाजनपद के एज में, बौद्धों के एज में जब बात कर रहे हैं हम लोग, तो उस समय जो भी सबसे खूबसूरत लड़की होती थी वो किसी की पत्नी नहीं बन सकती थी। उनके लिए एक बाध्यता कि वो किसी की पत्नी नहीं बनेगी। तो आम्रपाली किसी की पत्नी नहीं बनी थी, ये नगर वधू थी। नगर वधू का मतलब सबकी वधू, ठीक है। और आम्रपाली थी जो राजा को इंटरटेन करने, नाचने गाने का काम इनका था। आम्रपाली के बारे में कहानी यह है कि इनके माता पिता का कोई पता नहीं है, लेकिन जब ये छोटी बच्ची थी तो एक राजा के यहाँ काम करने वाले ही ने, जो सैनिक वैनिक थे, उन्होंने देखा कि ये लड़की जो है ना बहुत खूबसूरत है, बचपन में ही बहुत खूबसूरत है। तो उसको समझ में आ गया कि इसके साथ क्या होने वाला है, यानी कि राजा अपने राजमहल में इसको नर्तकी बना देगा, इसे गाना गवाएगा, नगर वधू की इसको संज्ञा दी जाएगी, ये किसी से शादी नहीं कर पाएगी। तो ये सारी कहानी थी, ठीक है, आम्रपाली के बारे में। तो उस राजा ने, उस सैनिक ने बहुत दूर लेकर के उसे पाला पोसा, लोगों के नज़र से दूर रखने की कोशिश किया ताकि इसे कोई देखे नहीं, कोई शोर ना मचे। लेकिन ऐसा तो हो नहीं सकता कि खूबसूरती हो और वो पता ना चले, और वो पता चल गया। और अंत में ना आम्रपाली के साथ जो होना था, जो उस समय का व्यवस्था था, वही इनके साथ हुआ। ये नगर वधू कहलाई, नगर वधू। और ये बहुत फेमस है आम्रपाली, ठीक है, बहुत ज़्यादा फेमस है इतिहास में नगरपाली। भगवान बुद्ध को 100 आम का बगीचा इन्होंने दान में दिया था, या 1000 आम का बगीचा दान में दिया था आम्रपाली ने। तो ये आम्रपाली की थोड़ी सी कहानी है, इसको आप अच्छे से समझ लीजिएगा। ये वैशाली से ही बिलोंग करती थी आम्रपाली। चलिए, नगर वधू थी। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। वैशाली जो पहला गणतंत्र है जिसके बारे में हमने बात किया, और कहाँ है, यहाँ पे देखिए वैशाली। मैं वैशाली को भी दूसरे कलर से एक बार अंडरलाइन कर दूं ताकि आपको दिखाई दे। ये वैशाली इसकी राजधानी है। अब देखते हैं कि कहाँ कहाँ पर किस तरीके से कौन कौन सा हमारा महाजनपद है और उसकी राजधानी क्या है, ये मैं आपको बताते हुए चलता हूँ, ठीक है। चलिए देखिए, महाजनपद है ये हमारे सामने में और उसकी राजधानी है। मैं कुछ कुछ बातें आपको बताते हुए चलूंगा। मगध सबसे important, the most important, very very important, और इसकी राजधानी राजगृह है, गिरिवर्ज है। एग्जाम का क्वेश्चन है, वीवीआई है, कई बार क्वेश्चन पूछा है। राजगृह, राजगीर, राजगीर, राजगृह, गिरिवर्ज। और आगे चल करके, यानी कि बाद में चल करके जब पाटलिपुत्र की स्थापना हुआ तो इसकी राजधानी क्या बन जाती है, पाटलिपुत्र। अब इसकी राजधानी देखिए कितने सारे हैं। पुराना राजधानी पहले जो नाम हुआ करता था राजगृह, ठीक है, राजगृह या गिरिवर्ज, ठीक है। और वही राजगृह आज टुडे राजगीर के नाम से, राजगीर के बाद में राजधानी स्थानांतरण हुआ, यानी राजधानी परिवर्तन हुआ, स्थानांतरण यानी स्थान का परिवर्तन, तो राजधानी स्थानांतरण हुआ और राजधानी क्या बना, पाटलिपुत्र, जो आज का क्या है, आज का पटना, आज का है पटना। किसकी राजधानी थी, मगधों की राजधानी थी, मगधों की। और पटना या पाटलिपुत्र पूरे भारत का सबसे डेवलप सिटी कहा हुआ करता था, जब तक मगध था। और मगध के डिक्लाइन के साथ ही पाटलिपुत्र का डिक्लाइन हुआ और साथ में जो भी आसपास के शहर थे उसका डिक्लाइन हुआ, और इधर उज्जैन की शुरुआत हुई। पाटलिपुत्र का डिक्लाइन होना और उज्जैन का शुरुआत होना दोनों लगभग समकालीन है, इस बात को समझिएगा, इस बात को अच्छे तरीके से समझिएगा। वर्तमान में पटना, गया, शाहाबाद जैसे जिला का इलाका है मगध, और मगध की भाषा मगही है, मगही, ठीक है, मगही है मगध का भाषा, तो मगही बोला जाता है। एक बात ध्यान रखिएगा। अंग, अंग इसकी राजधानी है चंपा। अंग की राजधानी क्या है? चंपा। और भागलपुर मुंगेर का क्षेत्र है चंपा। यहाँ पे जो बोली बोला जाता है अंगिका, अंगिका बोली बोला जाता है अंग से ही। और अंग प्रदेश का राजा कौन था? कर्ण। अंग प्रदेश का राजा था कर्ण। और ये अंग प्रदेश दुर्योधन ने कर्ण को उपहार में दिया था और उसे कहा था कि मित्र तुम अंग प्रदेश के राजा हो आज के बाद से। ये कहानी आप लोगों ने महाभारत में जरूर सुना होगा। अगर आपने दिनकर का रश्मि रथी पढ़ा है, महाकवि दिनकर का रश्मि रथी उन्हीं का है ना, तो रश्मि रथी में कर्ण के बारे में है किस तरीके से अर्जुन को वो चैलेंज करते हैं। चलिए ठीक है। बज्जी जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे, वैशाली, आज वर्तमान में वैशाली मुजफ्फरपुर का जगह है वर्तमान में, और ये पहला गणतंत्र है दुनिया का। काशी वाराणसी उत्तर प्रदेश में है, बताने की जरूरत नहीं है, वाराणसी नाम है। और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कॉन्स्टिट्यूशन है, वो यहाँ से चुनाव लड़ते हैं, दो बार चुनाव लड़के जीत चुके हैं, दोनों बार प्रधानमंत्री बन चुके हैं। एक कहावत है और ये बड़ा सही कहावत है। कहावत क्या है कि उत्तर प्रदेश जो प्रधानमंत्री बनने का रास्ता है वो उत्तर प्रदेश से होके गुजरता है। इसके पीछे का क्या थॉट है वो मैं आपको बताता हूं। इसके पीछे का थॉट ये है कि उत्तर प्रदेश में 80 विधायक है, सॉरी 80 लोकसभा के सीट है, और 80 लोकसभा का सीट प्रधानमंत्री बनाने के लिए काफ़ी है। और साथ में अगर बिहार जुड़ जाता है तो 120 लोकसभा हो जाते हैं, और जिसके पास भी 120 लोकसभा सीट का ताकत आ जाएगा, मैक्सिमम आ जाएगा, तो वो प्रधानमंत्री बनेंगे। और नरेंद्र मोदी को दोनों बार से बिहार और यूपी से खासा सांसद मिले हैं, बहुत अच्छा सांसद मिले हैं, इस वजह से वो प्रधानमंत्री। मेरे को भी पता है बिहार यूपी का डेवलपमेंट करो, मैं कहना ये चाहता हूं, तुम्हारी तारीफ कर रहे हैं। चलिए कोसल, ये भी श्रावस्ती, साकेत, फैजाबाद वगैरह का इलाका है। आप जानते हैं फैजाबाद को नाम बदल करके अयोध्या कैंट कर दिया गया है, वहां के रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके यूपी में है, ये भी बात आप जानते हैं। अयोध्या के बिल्कुल बगल में श्रावस्ती इसकी राजधानी थी, कोसल की राजधानी श्रावस्ती बहुत महत्वपूर्ण है, कोसल बहुत महत्वपूर्ण है महाजनपद के। मल्लों की राजधानी कुशीनगर है। देवरिया जो आज का देवरिया डिस्ट्रिक्ट है वो है, और यहीं पे भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था। महापरिनिर्वाण यानी कि मृत्यु जिसको बोलते हैं, किनका? भगवान बुद्ध का मृत्यु हुआ था कुशीनगर। बस कौशाम्बी, कौशाम्बी प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद के पास, बस कौशाम्बी जगह ही है, तो प्रयागराज इलाहाबाद के पास है, ये पूरा का पूरा प्रयागराज की जगह इलाहाबाद की जगह प्रयागराज लिख दिया। कुरु इंद्रप्रस्थ इसकी राजधानी थी, और दिल्ली के आसपास का क्षेत्र है, जो हरियाणा, दिल्ली और यूपी के आसपास का क्षेत्र है, सहारनपुर वगैरह, हरियाणा के रोहतक वोहतक, ये सब जो है ना इंद्रप्रस्थ का क्षेत्र है, यानी कि कुरु महाजनपद का क्षेत्र है। पांचाल, कुरु से आपको याद आ गया होगा, मैंने ऋग्वेद में भी और सॉरी लेटर वैदिक में भी कुरु के बारे में बात किया है, दशरा युद्ध में भी। पांचाल, पांचाल पंचाली यहीं की रहने वाली थी पंचाली, पांचाल जानते हैं। अहिछंद्र बरेली बदायूं का क्षेत्र है, यूपी का क्षेत्र है, जानते हैं ये पांचाल, यहीं की पांचाली रहने वाली थी। और सूरसेन मथुरा इसकी राजधानी है उत्तर प्रदेश में, और मथुरा जानते हैं हेमा मालिनी की कॉन्स्टिट्यूंसी है। और उससे ज्यादा मथुरा भगवान कृष्ण को लेकर के, आप जानते हैं भगवान कृष्ण है ना, मथुरा भगवान कृष्ण, कृष्ण का नाम सुनते ही ना मन में खुशी हो, जानते हैं क्यों? ये कंप्लीट एक ह्यूमन बीइंग है। मतलब कहते हैं ना कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम, तो राम मर्यादा मतलब पुरुषों में उत्तम है, क्योंकि मर्यादा चरित्रवान है वो, और कृष्ण संपूर्ण पुरुष है, उनमें हर तरह का गुण है, छल बल, बल भी उनमें में है, छल भी है उनमें, उनमें प्यार भी है, उनमें नफरत भी है, तो वो संपूर्ण है ये, इसलिए कृष्ण सबसे ज्यादा लोगों के जहन में रहते हैं। चलिए, चेद्दी सुक्तिमती इनकी राजधानी है और बुंदेलखंड का इलाका है जो एमपी और यूपी का क्षेत्र है। बुंदेलखंड आप जानते हैं एमपी का भी क्षेत्र है और यूपी का भी क्षेत्र है बुंदेलखंड। तो चेद्दी महाजनपद है, सुक्तिमती राजधानी। Avanti the most important, VVI बहुत इंपॉर्टेंट है, मगध भी वीवीआई है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मगध और अवंती सबसे शक्तिशाली थे और इस दोनों में जो शत्रुता थी वो जग जाहिर था उस समय। उज्जैन और महिष्मती इसकी राजधानी थी जो मध्य प्रदेश का क्षेत्र है, आप जानते हैं और आपने फिल्म भी देखा है महिष्मती, तो कहीं ना कहीं शायद उससे रिलेटेड होगा। मत्स्य विराटनगर, अगर आपने महाभारत देखा है तो विराट का युद्ध आपको याद होगा, जब अर्जुन क्या बोलते हैं लड़की के भेष में, औरत के भेष में युद्ध करता है और सबको मतलब हराता है। विराट का युद्ध औरत के भेष में, महाभारत के युद्ध से पहले का युद्ध जो विराट का युद्ध था उसमें, तो ये विराट राजस्थान का इलाका है, राजस्थान विराटनगर इसकी राजधानी थी मत्स्य की। अस्मक पोटली ये दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है इसलिए वीवीआई हो जाता है। अस्मक पोटली मैंने बताया कि ये आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र का इलाका है। कंबोज राजापुर हाटक ये उत्तरी कश्मीर है, हम ऐसे कह सकते हैं कि वर्तमान का पाकिस्तान और थोड़ा सा अफगानिस्तान वगैरह का इलाका है और भारत का इलाका कंबोज। और Gandhara the very famous Taxila, Taxila university दुनिया का सबसे पुराना university, the oldest university in the world, लिख लीजिएगा। रावलपिंडी पेशावर यानी पाकिस्तान का इलाका है। गांधार तक्षशिला, गांधार कला, तक्षशिला ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी, तक्षशिला से चाणक्य, तक्षशिला से चरक, तक्षशिला से चंद्रगुप्त, तक्षशिला से बहुत बड़े बड़े लोग पढ़ के बाहर निकले हैं। दुनिया का सबसे पुराना यूनिवर्सिटी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान में रखिएगा तक्षशिला, ठीक है। सबसे पुराना नहीं, oldest university in the world, मतलब जिस समय हम लोग यूनिवर्सिटी की बात करते थे ना, जो दुनिया के लोग आज बोलते हैं कि हमारे पास कैम्ब्रिज ऑक्सफोर्ड है, वो जो है ना जंगल में पत्थर तोड़ते थे, ले भैया पत्थर तोड़ लेते हैं, और हम क्या कर रहे थे, हम यूनिवर्सिटी बना करके पढ़ रहे थे। तक्षशिला यूनिवर्सिटी के बारे में आप छोटा सा बात बता दूं, उसके एंट्री गेट में प्रवेश करने के लिए आपको क्या बोलते हैं, इंटरव्यू देना होता था। मतलब एंट्री गेट पे पहले आप आए हैं, अब अंदर यूनिवर्सिटी के परिसर में जाना है तो गेट पे ही आपको इंटरव्यू देना पड़ेगा। दो चार क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा और उसका जवाब अगर सही तरीके से दे दिए तो आपको इस लायक माना जाएगा कि आप एंट्री करें। उसके बाद तो फिर एग्जामिनेशन मतलब उसमें फाइनली प्रवेश के लिए यानी कि नामांकन के लिए फिर अलग तरीके का पूरा का पूरा प्रोसेस था। तो इस तरीके का तक्षशिला यूनिवर्सिटी था, बेवकूफ़ों को तो गेट से ही भगा देते थे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। ये 16 महाजनपद हो गए हमारा महाजनपद में। तो आगे हम लोग महाजनपद के बाद भगवान बुद्ध और भगवान जैन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि भगवान बुद्ध और भगवान जैन का जन्म इसी समय हुआ था। तो भगवान बुद्ध को हम देखते हैं सबसे पहले और फिर भगवान जैन को देखेंगे। महाजनपद काल के बारे में आपने देख लिया, आप इस 16 महाजनपद को अपने कॉपी में लिख लीजिएगा, उसके क्षेत्र भी लिख सकते हैं, राजधानी जरूर लिख लीजिएगा, आपको एग्जाम में याद रहना चाहिए राजधानी। क्वेश्चन पूछ लेते हैं राजधानी से, मैंने इंपॉर्टेंट लगाया है, वहां पर भी आप जरूर ध्यान में रख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके छूटने नहीं चाहिए, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब आ गए हम लोग अपने नेक्स्ट सेगमेंट में, और वो है हमारा भगवान बुद्ध। हम लोग भगवान बुद्ध के शरण में आ गए हैं। बुद्धम शरणम गच्छामि, हम बुद्ध के शरण में हैं, बुद्ध के शरण में जा रहे हैं, बुद्ध के शरण में हैं, और बुद्ध हमें शांति दे, बुद्ध हमें ज्ञान दे। तो मानते हैं ये भगवान बुद्ध हैं, और भगवान बुद्ध के बारे में हम लोग बात करेंगे, इनके बारे में जो भी पॉइंट्स हमारे पास होगा सबको चर्चा करेंगे, अच्छे से चर्चा करेंगे। देखिए कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं ना, मैं आपको एक बात बता दूं, भगवान बुद्ध के साथ थोड़ा खड़ा होने का एक गौरव भी मैं हासिल कर लूँ, सॉरी, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं ना जिस टॉपिक को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो पढ़ना ज़रूरी होता है, आप कुछ टॉपिक को पढ़ लीजिए सिर्फ, क्योंकि इनके वजह से हमारे देश की संस्कृति, और भगवान जैन भी आएंगे, हमारे देश की संस्कृति और जिसको लेकर के हमें गर्व की अनुभूति होती है और जिसको लेकर के हम पूरे दुनिया में जाते हैं कि हम बुद्ध के धरती वाले लोग हैं, तो उनके लिए उनके बारे में थोड़ा सा ज्ञान रख लेना ये अच्छी चीज़ होती है हम सब के लिए। तो एग्ज़ाम का पॉइंट जो भी हो वो तो हम कर ही लेंगे, वो तो एग्ज़ाम का पॉइंट बता ही दूंगा मैं, और सॉल्व भी करेंगे क्वेश्चन। साथ ही साथ हम कुछ इन्फॉर्मेशन इनके बारे में रखें कि आप कहीं भी जाएं पूरे दुनिया में, कभी भी जाएं, कभी जाने का मौका मिले, आप किसी भी फील्ड में चले जाएं अभी के बाद, तो कम से कम बुद्ध और उनके बारे में जब आपसे कोई पूछे तो आप 10 बातें ज़रूर याद रखें उनके बारे में कि हाँ हम जानते हैं, हम बुद्ध हमारा है और ये बुद्ध के कुछ टीचिंग्स हैं, ये बुद्ध के रिलेटेड कुछ वर्ड हैं, कुछ पॉइंट्स हैं। तो शुरू करें, चलिए शुरू करते हैं भगवान बुद्ध के बारे में।
सबसे पहले बौद्ध धर्म के उदय का कारण क्या था, क्यों उदय हुआ था। ये बौद्ध धर्म के उदय के साथ साथ जैन धर्म के उदय का भी कारण बनते हैं, यानी दोनों उदय का कारण बनते हैं। उदय का कारण बड़ा सिंपल है और वो क्या है जरा मैं आपको बता दूं। उदय का कारण है कि जब कृषि की विकास हुआ और महाजनपद का विकास हुआ, जैसा कि आपने पूरा साइकिल देखा था कि कृषि के साथ अधिशेष उत्पादन होता है, व्यापार वाणिज्य, सिक्के का निर्माण और नए शहर का निर्माण होता है और महाजनपद जैसी चीज़ें समझ में आती है। उसी समय समाज में एक कुरीतियाँ भी फैल रही थी, यानी कि जो पुराने विचार थे और पुराने जो व्यवस्था थे, जिसको एनसीईआरटी, मैं बिना किसी लाग लपेट के कह सकता हूँ एनसीईआरटी के हिसाब से, कि ब्राह्मणवादी जो व्यवस्था था उसमें बहुत सारी अंधविश्वास और कुरीतियाँ फैल गई थी। जैसा कि आपने देखा कि लेटर वैदिक एज में किस तरीके से आप देख रहे हैं कि अंधविश्वास और प्रथा और दुनिया भर की कहानियाँ और जो बड़े ऊंचे नीचे वर्गों का विभेद, ये सब शुरू हो गया था। और बुद्ध तक आते आते बहुत बहुत ज़्यादा समाज में पैवस्त हो गया था, मजबूती से समाज को जकड़ लिया था। तो वहाँ पे भगवान बुद्ध और भगवान जैन जैसे लोगों का जन्म होता है और ये पूरी व्यवस्था को अकेले ही बदलने के लिए निकल पड़ते हैं। आप समझ लीजिए कि भगवान जैन तो कहते हैं कि हमारे 24वें तीर्थंकर है, लेकिन भगवान बुद्ध तो न अपने से पहले किसी को मानते हैं और अपने के बाद बुद्ध के दूसरे जो सेगमेंट है वो मानते हैं, लेकिन भगवान बुद्ध न अपने से पहले बाद किसी को कहे और न पहले किसी को कहा। तो अकेले ही पूरी व्यवस्था को लेकर के बदलने की कोशिश किए और इसीलिए ये भगवान है, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। तो इनके उदय के कारणों में वही बात सबसे पहले कि जो सामाजिक भेदभाव, ठीक है, ये वैदिक अनुष्ठान जो आडंबर, कर्मकांड वगैरह, यज्ञ बलि और ये और वो दुनिया भर की कहानी जो शुरू हो गई, ये सब बड़ा विचित्र था उस समय के समाज के लिए। फिर नई कृषि व्यवस्था जो है ना वो कहीं ना कहीं समाज में एक भेद को बढ़ाया, क्योंकि सिक्कों का प्रचलन से अमीरी और गरीबी आई, तो ये भी व्यवस्था कहीं ना कहीं चीज़ों को जो निगेटिव पॉइंट है उसके बारे में बात कर रहे हैं, पॉजिटिव जो है वो तो हमने बात कर लिया, तो ये भी कहीं ना कहीं पॉइंट समाज को प्रभावित किया। क्षत्रिय और ब्राह्मण के बीच में जो प्रतिक्रिया था, बहुत सारे इतिहासकार तो इसी को सबसे इम्पोर्टेंट मानते हैं, खास करके भारतीय जो मार्क्सवादी इतिहासकार है इसको सबसे इम्पोर्टेंट मानते हैं। क्यों? क्योंकि वो वर्ग विभेद को मानते हैं। आप जानते हैं कि मार्क्स और वर्ग विभेद एक साथ चलता है, तो यहाँ पे वर्ग विभेद को मानते हैं। ये क्या कहते हैं कि दोनों के बीच श्रेष्ठता के लिए प्रतिक्रिया हुई। किसके लिए प्रतिक्रिया हुई? श्रेष्ठता के लिए, श्रेष्ठता के लिए प्रतिक्रिया हुई, ये बात कहते हैं इतिहासकार।
मतलब क्षत्रिय मानते हैं मैं श्रेष्ठ हूँ क्योंकि उनके हाथ में पूरी व्यवस्था थी, और ब्राह्मण मानते हैं मैं श्रेष्ठ हूँ क्योंकि मैं पूरी संस्कृति का रक्षक हूँ, पूरी संस्कृति को देखने वाला हूँ। तो ये प्रतिक्रिया भी कहीं ना कहीं भगवान बुद्ध और भगवान जैन को जन्म देता है। और इतिहासकार इसके प्रमाण देते हैं कि भगवान बुद्ध और भगवान जैन दोनों ही क्षत्रिय कुल से थे, यानी दोनों ही न केवल क्षत्रिय कुल से थे बल्कि राजा का बेटा थे, राजा का बेटा थे, इस बात को समझिएगा। तो ये बात एक उदाहरण के रूप में देते हैं इतिहासकार और मैं भी आपके सामने में रख रहा हूँ। तो इस बात को समझिएगा कि जो उदय का कारण है ये बड़ा सिंपल है। और भौतिक जीवन देखो, यहाँ पे भौतिक जीवन, अब भौतिक जीवन में लोग इतना ज़्यादा डूब गए थे, है ना, जिनके पास पैसा था उसमें उनमें आराम करने का और एक काम ना करने का, मतलब भौतिक जो हम आज भी जानते हैं कि हम भौतिक व्यवस्था से कितने अटैच हैं। मोबाइल फ़ोन चाहिए हमें, लैपटॉप चाहिए, हम एरोप्लेन से जाएँ, हमारे पास कार चाहिए, नई नई बाइक चाहिए, कपड़े चाहिए। तो ये जो भौतिक जीवन है इसके प्रति जो लगाव है ये भी कहीं ना कहीं उसके खिलाफ एक प्रतिक्रिया था, जो आज भी जानते हैं हमारे बहुत सारे जो संत हैं, महात्मा हैं, जिस भी धर्म से हो, मैं किसी धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ, जिस भी धर्म से हो, संत महात्मा किस तरीके से लोगों को जागरूक करते हैं कि भौतिकता के बाद भौतिकता के पीछे ना भागे, वो अंततः आपको डुबाएगी, बल्कि आत्म संयम रखे, संयमता के पीछे भागे, ऐसा टीचिंग्स देने की कोशिश करते हैं। ये मैं नहीं, ये हमारे जो बड़े बड़े संत लोग हैं वो हमें सिखाते हैं और मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। तो मुझे एक माध्यम मान सकते हैं, लेकिन मैं भी भौतिकता के पीछे भागता हूं, आप ही की तरह मैं भी एक आम इंसान हूं। इतना सब कुछ पढ़ने और पढ़ाने के बाद भी इसमें कहीं कोई दो राय मेरे मन में नहीं है और आपके मन में नहीं होना चाहिए कि मैं कोई आम इंसान से ऊपर उठ गया हूँ, ठीक है। चलिए, तो बौद्ध धर्म के उदय के कारण आपने यहाँ पे देखा, ठीक है। मैं यहाँ पे बहुत सारा समय बिता सकता हूँ, मतलब 1-1.5 घंटा मैं बौद्ध धर्म के उदय के ऊपर बात कर सकता हूँ और इतने अच्छे से बता सकता हूँ कि आपको घर पे जाकर के लिखने की जरूरत नहीं है, वो मन में लेकर के घूमते रहेंगे पूरे जीवन। कभी भी कोई भी बोलेगा आप बोलना शुरू कर सकते हैं। लेकिन चूंकि हमें यहाँ पे चीज़ों को आगे बढ़ाना है तो मैं यहाँ पे ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा और इसको क्लियर करते हुए भगवान बुद्ध के बारे में कुछ कुछ बातें करते चलते हैं। एग्जाम का पॉइंट जैसा कि मैंने कहा देखते चलेंगे और इन्फॉर्मेशन तो हमारे पास भगवान बुद्ध के बारे में चाहिए ही, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है। इनको लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है, लाइट हाउस तो नहीं कह सकते हम, लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है इनको, लाइट ऑफ एशिया यानी कि एशिया का प्रकाश पुंज। और ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है, इसको ध्यान में रखिएगा। एशिया का प्रकाश पुंज कहते हैं क्योंकि आप जानते हैं भारत से शुरू हुआ और श्रीलंका, वियतनाम, सॉरी बगल में म्यांमार, हमारा पूरा का पूरा तिब्बत, चाइना, कोरिया, जापान और उसके बाद थाईलैंड और वियतनाम, लाओस, कंबोडिया, ये नीचे में आप चले जाइए तो ये जितने भी क्षेत्र थे श्रीलंका को लेकर के, यहाँ पे अफगानिस्तान, यहाँ पे भगवान बुद्ध का ऐसा प्रचलन था और ये बुद्धमय हो गया सबके सब। मतलब भारत से बुद्ध समाप्त हो गए, लेकिन भारत के आसपास जितने भी क्षेत्र वहाँ पे लोग बुद्ध बुद्ध कर रहे हैं। और आप जानते हैं, आप देख लीजिए चाइना वाइना का कोई फिल्म, जापान का कोई भी फिल्म वगैरह, वहाँ शुरुआत भगवान बुद्ध के प्रार्थनाओं से करते हैं, जैसे कि हम अपने अपने तरीके से करते हैं उस तरीके से। चलिए ठीक है, इनको शाक्य मुनि भी कहते हैं, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है, ध्यान रखिएगा। अभी जो भी बात बताऊंगा सब एग्जाम का क्वेश्चन है, तो बार बार मैं VVI नहीं लिखूंगा, ठीक है। बचपन का नाम सिद्धार्थ है। बचपन का नाम क्या है? सिद्धार्थ है। जन्म हुआ है 563 BC में, 563 BC में इनका जन्म हुआ है। और मैं कुछ कुछ बातें आपको बताते हुए चलता हूं। तो बचपन का नाम सिद्धार्थ है और 563 BC में इनका जन्म हुआ है। तो इनके जन्म के समय में मैं कहानी सुनाता हूं आपको, और आपको कहानी सुनाते हुए भगवान बुद्ध पूरा कंप्लीट कर देंगे। तो इनके जन्म के समय हम क्या देखते हैं कि एक तरीके का भविष्यवाणी जो बोलते हैं ना कि पंडित जी आए और पत्रा वगैरह देखे, कुंडली बनाए, जैसा कुछ कहानी होता है। तो उस भविष्यवाणी में ये कहा जाता है भगवान बुद्ध के बारे में कि ये बड़ा होकर के बहुत बड़ा या तो राजा बनेगा या बहुत बड़ा कोई सन्यासी साधु संत बनेगा। और फिर क्या बने ये आपके ऊपर में है, आप जानते हैं कि वो क्या बने आगे चल करके, ठीक है। तो इनका जन्म हुआ, इनका नाम सिद्धार्थ रखा गया। पिता का नाम सुधोधन था। पिता का नाम क्या था? सुधोधन था। और शाक्य कुल के वो प्रधान थे। शाक्य कुल यानी कि शाक्य कुल के क्षत्रिय वर्ग थे और शाक्य कुल का वो राजा थे, प्रधान थे। उनके घर में इनका जन्म हुआ। माता का नाम देख रहे हैं कि महामाया है और ये भी एक राजकुमारी थी, कोसल राजवंश का राजकुमारी थी और पिता शाक्य वंश के राजकुमार थे। उनके यहाँ एक जन्म लिए जिनका नाम सिद्धार्थ कहा गया, ठीक है। उसके बाद सिद्धार्थ को बचपन से ही मन नहीं लगता था। क्या मन नहीं लगता था? तो जैसे वो होता है ना कि पूजा पाठ करना, अध्यात्म में खोए रहना और चीज़ों को अलग नज़रिए से देखना, ये उनका पूरा का पूरा एक थॉट प्रोसेस था भगवान बुद्ध का यानी सिद्धार्थ का। और पिता इस बात से बड़े व्याकुल रहते थे कि एक ही लड़का है, अगर मतलब इसी तरीके से सोचते रह गया तो राजा कौन बनेगा, आगे चल करके राजकुमार कौन बनेगा, हमारे काम में हाथ कौन बटाएगा। कहने का मतलब पिता के हिसाब से बच्चा जो है ना बिगड़ गया है, है ना, माँ का लाडला बिगड़ गया। अब वो बिगड़ गया है, वो उसको कुछ और चाहिए, मतलब राजपाट नहीं चाहिए। जैसे हम लोगों को क्या चाहिए, आम इंसान को पैसा चाहिए, गाड़ी चाहिए, नए नए कपड़े चाहिए, बड़ी बिल्डिंग चाहिए, मतलब ये चाहिए। और इनको क्या चाहिए? ये सब कुछ नहीं चाहिए। इनको चाहिए आध्यात्मिक जीवन, शांति और अकेलापन। भगवान बुद्ध के बचपन की बात बता रहे हैं। अब सब बेचैन है, सब बेचैन है, पापा बेचैन है, मम्मी बेचैन है, सब बेचैन है। भाई बेचैन नहीं है, भाई खुश है, क्योंकि भाई तो चाहता है कि मर जाए, सौतेला भाई है, वो चाहता है मर जाए क्योंकि उसके जगह पे हम राजा बन जाए। सौतेला है या चाचा का लड़का जो भी है, देवव्रत नाम था, ठीक है। तो अब आगे जब बढ़ते हैं हम लोग तो भगवान बुद्ध को क्या देखते हैं कि वो आध्यात्मिक जीवन में खोए हुए हैं। तो इनके पिता और इनके माता उनको वापस जो मोह माया का जीवन है, मतलब देखो लोग कहते हैं कि मोह माया को त्यागो और उनके माता पिता कहते हैं नहीं मोह माया में डूबो। तो मोह माया में डूबने के लिए तरह तरह के कुछ विचार करते हैं। जैसे जहाँ पे राज्यसभा में ले जाया जाता है इनको, इनको स्पेशल फील कराया जाता है कि तुम स्पेशल हो, गद्दी पे बैठो, राजा के बगल में बैठो, नाच गाना हो रहा है उसको देखो, संगीत सुनो, संगीत सीखो और शिकार पे जाओ, शिकार करो, मतलब जो भी गुण होना चाहिए राजा वाला वो करो।
और उनको ये सब चीज़ अच्छा नहीं लगता था, विरक्ति हो जाती थी। तो फिर क्या हुआ, धीरे धीरे समय बढ़ता गया और इनको 16 वर्ष की उम्र में इनकी शादी करा दिया गया। कि हमारे यहाँ कहावत है, आप जानते हैं, और ये कहावत सही नहीं है, मैं नहीं मानता उस कहावत को कि ये सही होना चाहिए कि लड़का सुधर जाएगा, शादी करा दो लड़का सुधर जाएगा, ये गलत है। लड़का अगर बिगड़ा हुआ शादी करा दो तो और बिगड़ जाएगा, ऊपर से एक और ज़िंदगी को ख़राब करेगा। इसका मैं बिल्कुल पक्षधर हूँ। आज के समय में लड़का बिगड़ा हुआ है तो उसका ब्याह मत कराओ, क्योंकि वो और बिगाड़ देगा चीज़ों को, और बिगाड़ देगा, क्योंकि वो जो एक और जो जीवन आएगा उसके जीवन में उसको भी खराब करेगा। खैर, तो उनकी शादी करा दिया और उनके वाइफ का नाम था यशोधरा, जो कि आप नाम सब मैंने लिखा है यशोधरा, गोपा बिंबा, ये सब अलग अलग हिस्टोरियन अपने अपने तरीके से बात करते हैं, ठीक है। यशोधरा उनके वाइफ का नाम है, ठीक है। शादी बचपन में करा दिया गया। अब शादी जब बचपन में करा दिया गया, ये सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है, आप लोग ध्यान में रखिएगा। जब बचपन में शादी करा दिया गया इनको, तो अब क्या होता है कि इनसे एक बच्चा पैदा होता है और उनका नाम वो रखते हैं राहुल। कौन रखता है? उनके घर वाले, उनके लोग रखते होंगे कि उनका नाम राहुल, लेकिन उन्होंने कहा राहु, मतलब नाम रखा गया राहुल, लेकिन उन्होंने कहा राहु। अच्छा देखो, राहुल नाम लोग समझते हैं कि बड़ा आधुनिक नाम है, ये बहुत पुराना है, भगवान बुद्ध के समय का नाम है, यानी कि आप 3000 साल पहले की कहानी पढ़ रहे हैं। अरे 563 ईस्वी पूर्व में भगवान का जन्म हुआ था, भगवान बुद्ध का, और आज 2100 चल रहा है, तो 21 और 5 2600, 2643 वर्ष पुराना नाम है राहुल, ठीक है। जिस राहुल के लिए आप समझते हैं कि राहुल बहुत अच्छा नाम है, तो राहुल 6000 साल पुराना नाम है। कुछ कुछ लोग इनको बताए, लोगों को जानकारी होना चाहिए इस बातों का। तो राहुल रखा इनके बेटे का नाम, और इन्होंने राहु कहा क्यों? क्योंकि उनको लगा कि मेरे जीवन में एक और व्यवधान आ गया। पहले माता पिता थे, भाई या फिर राज परिवार था, फिर वाइफ हो गई, अब बेटा भी हो गया, तो एक और व्यवधान हो गया, मतलब मोह में जकड़ते वाली बात ये चले जा रहे हैं। लेकिन चूंकि भगवान बुद्ध तो बुद्ध थे, अब चूंकि सिद्धार्थ थे उस समय तक, भगवान बुद्ध नहीं हुए थे, लेकिन उनकी सोच तो बुद्ध वाली थी। फिर वो क्या करते हैं, एक दिन बाहर घूम रहे होते हैं, एक दिन बाहर घूम रहे होते हैं, और जब घूम रहे होते हैं तो अच्छा एक और बात बता दूं मैं, इनको पालन पोषण करने वाली माँ का नाम था प्रजापति गौतमी, ठीक है, इसलिए इनका नाम गौतम बुद्ध पड़ा। प्रजापति गौतमी पालन पोषण करने वाली थी इनकी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और कुछ लोग कहते हैं कि इनकी मौसी का नाम था प्रजापति गौतमी, तो मौसी कह लीजिए या पालन पोषण करने वाली माँ कह लीजिए, एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आए उसके हिसाब से आप सॉल्व कर लीजिएगा, है ना। चलिए, तो एक दिन घूम रहे थे, घूमते घूमते ये क्या देखते हैं, तो चार जो एक पूरा क्रम से कहानी है उसको देखते हैं, और वो क्रम और वो कहानी जो है ना कहीं ना कहीं भगवान बुद्ध के जीवन में बड़ा परिवर्तन लेके आता है। वो कहानी क्या है, तो वो क्या देखते हैं कि एक वृद्ध व्यक्ति को देखते हैं, एक वृद्ध व्यक्ति, यहाँ पर मैंने यहाँ पे दिखा होगा, ठीक है, वृद्ध, ठीक है, व्यक्ति को देखते हैं। वो वृद्ध व्यक्ति जो है ना बड़ा परेशान है, बड़ा परेशान है।
है, वृद्ध है, अपने से कोई काम नहीं कराया जा रहा है उनका, और वो जीवन को लेकर के संघर्ष कर रहे हैं, हर चीज़ के लिए दूसरे पे डिपेंड है, मिला जुला करके जीवन जो है ना उनका दुखमय है वृद्ध व्यक्ति का। उसके बाद वो क्या देखते हैं कि रोगी व्यक्ति देखें, रोगी व्यक्ति देखते हैं वो भी परेशान है अपने जीवन से, रोग से परेशान है, उनके परिवार वाले भी परेशान हैं उनके रोग होने से, स्वस्थ होने की कामना करते हैं या फिर सोचते हैं कि ये रोगी कब तक स्वस्थ होगा, मतलब मिला जुला करके वहाँ भी परिवार में भी दुख है और उस रोगी को भी दुख है। तो यहाँ पर भी उनको दुख ही समझ में आया कि रोगी भी दुख है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं एक मृत व्यक्ति। मृत व्यक्ति क्या देखते हैं कि ये मर चुका है और पूरा परिजन शोकाकुल है, पूरा समाज शोकाकुल है, सब आंसू बहा रहे हैं इसके जाने के बाद, परेशान है सब कि अब क्या होगा, मतलब एक तरीके का जो पूरा कहानी हम समझते हैं वो चीज़ें चल रही है मृत व्यक्ति के साथ। और उसके बाद एक सन्यासी देखते हैं जो सबसे लास्ट में, ये क्या देखते हैं, इसको दुनिया का कोई फिक्र नहीं है, है ना, हर फिक्र को धुएं में उड़ाता चला गया। ये गाना शायद आप लोगों ने सुना होगा, देवानंद साहब पे फिल्माया गया था, ये फिल्म था, गाना था कि हर फिक्र को धुएं में उड़ाता चला गया। <clears throat> चलिए, तो सन्यासी इनको कोई फिक्र नहीं है, हर फिक्र को धुएं में उड़ाता चला जा रहा है, है ना, ना कोई परिवार का फिक्र, ना कोई बच्चे का फिक्र, ना कोई राजपाट का फिक्र, ना कोई मोह, ना माया, बस कहीं भी जा करके थोड़ा सा मांगना है, खाना है और मगन रहना है, हरि का गुण गाना है, मतलब कि ईश्वर को याद रखना है, जो भी ईश्वर जैसे भी अपना ईश्वर वो मानते होंगे, ठीक है। सन्यासी बड़ा प्रभावित हुए इनसे, बड़ा प्रभावित हुए और सोच ले कि अब जो है ना अब नहीं रहेंगे, अब बहुत हो गया, और वो घर से निकलने के बारे में सोच लेते हैं, घर से निकलने के बारे में समझ लेते हैं। फिर क्या होता है कि एक रात जो है ना वो नर्तकी वर्तकी नाच वाच कर रही होती है, तो क्या देखते हैं कि जो नर्तकी, अब रात हो गया, सब सो गए जैसे तैसे विचित्र अवस्था में नर्तकी वगैरह, तो जो पूरा एकदम पीओपी वगैरह लगा करके डांस कर रही थी, खूबसूरत लग रही थी, वो रात में उनको देखते हैं सोए हुए, तो वो देखते हैं कि अरे कितनी बदसूरत है, पीओपी लगा के खूबसूरत लग रही थी। खैर चलिए, तो वो सब देखते हैं, मोह भंग इनका होना शुरू हो जाता है। और फिर उनके सारथी का नाम था चन्ना। क्या नाम था सारथी का नाम? चन्ना। चन्ना वे नाम सुना होगा, तो सारथी का नाम चन्ना था। चन्ना को लेते हैं और निकल पड़ते हैं। कहाँ? घर छोड़ करके। चन्ना को कहते हैं कि चन्ना हमको तुम जंगल तक छोड़ दो। चन्ना उनका सारथी भी होता है, उनका सहायक भी होता है, उनका दोस्त भी होता है और उनका मार्गदर्शक भी होता है। चन्ना से बड़ा उनका रिलेशन क्लोज था, सारथी था लेकिन रिलेशन क्लोज था, मतलब एक होता है ना कि एक दोस्ती वाली बात, किसी के साथ अपना मन की बात किसके साथ शेयर करे, बाकी सबको तो मोह माया देखते हैं, वाइफ को भी मोह माया समझ रहे हैं। तो घर छोड़ देते हैं एक समय के बाद, और जब घर छोड़ते हैं और चन्ना उनको लेकर के कहाँ लेके जाते हैं, चन्ना लेके चले जाते हैं जंगल, और जंगल में उनको छोड़ देते हैं। तो 29 वर्ष के उम्र में ये घर को छोड़ते हैं। यहाँ पर देखिए 29 वर्ष के उम्र में घर को छोड़ देते हैं। चन्ना उनको जंगल में जाकर छोड़ देता है। चन्ना को अब कहते हैं कि अब बेटा तुम निकल जाओ यहाँ से, जाओ और क्या करना, देखभाल करना, परिवार का सबको। और tata bye bye, thank you very much, हो गया हमारा काम। अब हम यहाँ से अपनी जीवन अकेले चलेंगे, अकेले ही हम शुरू करेंगे, अकेले आए थे अकेले ही जाएंगे। और इस गृह त्याग करने की जो घटना है इसको महाविनिष्क्रमण कहा गया। क्या कहा गया? महाविनिष्क्रमण। और एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, आप जानते हैं घर त्याग करने की घटना को क्या कहते हैं? महाविनिष्क्रमण कहा जाता है। इस बात को आप अच्छे तरीके से जानते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अब घूमते घूमते अब किस लिए घर छोड़ा? पॉइंट यहाँ पर यह है कि घर किस लिए छोड़ा? तो घर इन्होंने छोड़ा था ज्ञान की प्राप्ति के लिए। घर इन्होंने छोड़ा कि हमें कुछ मिलेगा। तो क्या मिलेगा भैया? तो कुछ ज्ञान मिलेगा, कुछ ऐसा मिलेगा जो कि हमें मतलब एक आउट ऑफ the world वाली बात है, है ना, मतलब एक्सट्रीम लेवल वाली कहानी चल रही है उनके मन में। अब तो वो घूमते घूमते वैशाली पहुंचते हैं। आप वैशाली समझ रहे हैं ना, वही वैशाली, भगवान महावीर वाली वैशाली जहां भगवान महावीर का जन्म हुआ था। अम्रपाली वाली वैशाली जहां पे अम्रपाली थी, वही वैशाली जो दुनिया का पहला गणतंत्र की राजधानी थी, वो वैशाली। और मेरा भी घर वैशाली है। खैर चलिए, तो वैशाली पहुंचते हैं और वहां पे सांख्य दर्शन के एक महान लोग होते हैं, अलार कलाम, ठीक है, सांख्य दर्शन के एक महान लोग होते हैं। और ये जो है सांख्य दर्शन के महान गुरु थे और इनसे वो शिक्षा पाते हैं, शिक्षा दीक्षा लेते हैं। कौन? भगवान बुद्ध। अभी तक सिद्धार्थ ही हैं भगवान बुद्ध। और दूसरे गुरु होते हैं रामपुत्र। दूसरे गुरु को लेकर के बहुत क्वेश्चन नहीं पूछा है, पहले गुरु को लेकर के बहुत क्वेश्चन पूछा है कि अलार कलाम से इन्होंने शिक्षा ली और इनके पहले गुरु होते हैं अलार कलाम। वहां शिक्षा पाते हैं अलार कलाम से, और शिक्षा पाने के बाद वहां पे ये देखते हैं कि हम जो चाहते थे वो हमें नहीं मिला। मेरी बात अच्छे तरीके से समझिएगा। ये क्या देखते हैं कि हम जो चाहे थे वो हमें नहीं मिला, तो फिर क्या होगा भैया, कैसे होगा रे भैया? तो वहां पे गुरु को प्रणाम करते हैं कि गुरुदेव अब हम चले, ठीक है, अब हम चले, हमें जो चाहिए वो यहाँ मिला नहीं, तो जो भी हमने आपने हमें दिया उसको हम अपने पास रखते हैं और हमारा रास्ता फिर कहीं अलग चलते हैं। तो अलार कलाम साहब भी टाटा बाय बाय कर दिए कि जाओ बस तुम ढूंढो जो तुम्हें चाहिए, हमने हमारे पास जो था वो तो हम दे दिया। और ये भी चल दिए अपने गुरु को पूरा एकदम स्नेह आशीष लेकर के। और आगे बढ़ते बढ़ते घूमते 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 ये पहुंच जाते हैं कहाँ? गया। गया, गंगा पार करके गया, क्योंकि गंगा किस पार वैशाली है, गंगा किस पार गया है, ठीक है। तो गया पहुंच जाते हैं, बोध गया, गया पहुंच जाते हैं, गया जिला, बोध गया, गया पहुंचते हैं। और गया जब पहुंचते हैं तो वहां पे क्या देखते हैं, बहुत दिनों तक तपस्या करते हैं, बहुत दिनों तक तपस्या करते हैं। और रास्ते में दो चार साथी और मिलते हैं, दरअसल रास्ते में दो चार साथी और मिलते हैं और उनके साथ भी घनघोर तपस्या करते हैं। और घनघोर तपस्या यानी कि मृत्यु तक की तपस्या करते हैं कि वहां तक कि हमें कुछ मिल जाए, लेकिन फिर कुछ नहीं मिल पाता है उनको। वहां पर भी, वहां भी अपने दोस्तों से हाथ जोड़ते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। वहीं पे किताबों में लिखा हुआ है कि सुजाता नाम की एक महिला से वो खीर खाते हैं।
सुजाता नाम की महिला से वो खीर खाते हैं। तो दोस्त उनको बड़ा भला बुरा कहते हैं, अक्सर दोस्त जानते हैं कैसा होता है, तो भला बुरा कहते हैं कि तुमने ये किया, तुमने वो किया, तुमने खीर खा लिया, ऐसे वैसे वो। उनको उनके ऊपर कोई फर्क नहीं है, तुम भला कहो बुरा कहो कुछ भी कहो, हमें तो जो चाहिए वो हमें मिला नहीं तो हम तो आगे बढ़ेंगे, और वो आगे बढ़ जाते हैं। तो बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे बैठ करके वो अपने बारे में या फिर कुछ तपस्या कर रहे होंगे, कुछ सोच रहे होंगे, कुछ ध्यान मग्न होंगे। तो बोध गया में यानी गया में पीपल वृक्ष के नीचे बैठ करके वो जब चिंतन मनन कर रहे थे, उसी समय उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है और इस समय उनका उम्र होता है 35। तो हम इसको किस तरीके से, और मैंने जगह जगह जहाँ इंपॉर्टेंट है वो मैंने किया हुआ है, आप देख रहे होंगे। तो 35 वर्ष के उम्र में पीपल वृक्ष के नीचे निरंजना नदी के किनारे, जिसको फल्गु नदी कहते हैं, निरंजना नदी के किनारे गया में इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। ये बात हमने बता दिया। और जितना बात मैंने बोला ये सारे के अलग अलग टर्म अपने आप में एग्जाम का क्वेश्चन है। जैसे किस उम्र में उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, ठीक है, किस उम्र में ज्ञान की प्राप्ति हुई, 35 वर्ष की उम्र में। कहाँ ज्ञान की प्राप्ति हुई, बोध गया, गया में। कौन से वृक्ष के नीचे, पीपल वृक्ष जिसे बोधि वृक्ष कहते हैं उसके नीचे। किस नदी के किनारे, निरंजना नदी जिसे फल्गु कहते हैं उस नदी के किनारे। कब ज्ञान की प्राप्ति हुई, तो वैशाख पूर्णिमा को जिसे बुद्ध पूर्णिमा कहते हैं उस समय ज्ञान की प्राप्ति हुई। ज्ञान को क्या कहा गया, तो निर्वाण कहा गया। निर्वाण का मतलब क्या है, तो निर्वाण का दो मतलब है, जो यूपीएससी ने कहा है आंसर दिया है वो भी बताऊंगा, और जो नॉर्मली लोग समझते हैं वही बताऊंगा। निर्वाण का मतलब है जन्म मरण से मुक्ति, निर्वाण का मतलब है। और यूपीएससी ने जो आंसर दिया है वो है तृष्णाओं की समाप्ति, तृष्णाओं की समाप्ति, तृष्णाओं, तृष्णा का मतलब होता है इच्छा, तृष्णाओं की समाप्ति। ये बात याद रखिएगा बेटा। और ये यूपीएससी के द्वारा दिया गया आंसर है, तो इसी को टिक करके आना अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दिया तो, क्योंकि यूपीएससी 2013 में ये क्वेश्चन पूछा था, मुझे अच्छे तरीके से याद है, मैं सॉल्व करके आया था। तो ये निर्वाण है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, निर्वाण, निर्वाण है, निर्वाण, ठीक है। निर्वाण का मतलब तृष्णाओं की समाप्ति है ना। तो निर्वाण की प्राप्ति हुई यानी कि निर्वाण मिला, ज्ञान की प्राप्ति हुई। और ज्ञान के प्राप्ति के बाद इनको बुद्ध कहा जाने लगा। क्या कहा जाने लगा, बुद्ध। यहां से वो बुद्ध कहलाए। और इनके और भी नाम यहाँ पे निकल करके आते हैं, भगवान बुद्ध कहलाए, और बहुत ज्यादा मतलब इनको और भी नाम मैं आपको बता दूंगा, जैसे चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर निर्वाण की प्राप्ति हुई। अब जब निर्वाण की प्राप्ति हो गई तो अब उपदेश ज्ञान मिला है और ज्ञान बटेगा, तो ज्ञान जो बटा वो पहला उपदेश इन्होंने सारनाथ में दिया, सारनाथ में। और जानते हैं किसको दिया, वही तीन चार साथी को जो उनको भला बुरा कहा था। तो पहला उपदेश कहाँ दिया, सारनाथ में। और पहले उपदेश को कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन।
प्रवर्तन, VVI है धर्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है। तो पहला उपदेश सारनाथ में दिए, धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाया। और वहां से फिर जब उपदेश देने की सिलसिला शुरू हुई तो पूरे भारत में घूम घूम के उपदेश दिए, जिसमें सबसे ज्यादा उपदेश श्रावस्ती में दिए। और ये बात यहाँ पे मैंने लिखा है कि कौशल श्रावस्ती में सबसे ज्यादा उपदेश दिए, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है। और उनकी मृत्यु कब हुई? तो इनकी मृत्यु 72 वर्ष के उम्र में, सॉरी 80 वर्ष के उम्र में 483 ईस्वी पूर्व कुशीनगर, जो मल्लों की राजधानी थी, जिसके बारे में हमने महाजनपद में बात किया था, वहां पे इनकी मृत्यु हुई। और मृत्यु को क्या कहा गया? महापरिनिर्वाण। और यह भी एग्जाम का क्वेश्चन बनता है, ये बात ध्यान में आप रखेंगे, एग्जाम का क्वेश्चन बनता है। और उनके सबसे प्रिय शिष्य था आनंद। आनंद के कहने पे ही वैशाली में इन्होंने संघ में महिलाओं की प्रवेश दिया, संघ में महिलाओं को प्रवेश दिया था आनंद के कहने पे। तो ध्यान रखिएगा, इनका जन्म और इनकी मृत्यु दोनों आप याद रखेंगे। 483 ईस्वी पूर्व में इनकी मृत्यु होती है कुशीनगर में, यानी कि मल्लों की राजधानी कुशीनगर में, जो कि देवरिया जिला है आज के डेट में। ये बात हमने आपको बताया, एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से बहुत मिलेंगे। अब धर्म चक्र परिवर्तन हो गया, मृत्यु भी हो गया। अब आगे देखते हैं भगवान बुद्ध के बारे में उनके कुछ विशेष पॉइंट, जिसमें हम संघ के बारे में बात करेंगे, साहित्य के बारे में बात करेंगे, उनके उपदेश के बारे में बात करेंगे भगवान बुद्ध के बारे में। तो भगवान बुद्ध के बारे में एक कहानी मैंने आपको सुनाया, जन्म से लेकर के मृत्यु तक। उस कहानी को I hope अच्छे तरीके से आप लोगों ने देखा होगा, अच्छे तरीके से अपने जहन में बैठा लिया होगा। अब देखते हैं तीन प्रमुख अंग है, तीन प्रमुख अंग, वो क्या क्या है? बुद्ध, धम्म, संघ। ये क्वेश्चन एग्जाम का बना है। बुद्ध, धम्म, संघ, तीन प्रमुख अंग है। बुद्ध सर्वश्रेष्ठ है, ज्ञानवान है, धम्म जो उनका मार्ग है, और संघ जो उनकी इंस्टीट्यूशन है जिसके बेस पे वो अपने धम्म को आगे बढ़ाएंगे। ये है पॉइंट, इसको समझिएगा। तो बुद्ध, धम्म, संघ। अब थोड़ा सा पॉइंट करते हैं। संघ की स्थापना सबसे पहले कहाँ हुई? सारनाथ में हुई। बीपीएससी में यह क्वेश्चन पूछा था। संघ में प्रवेश को क्या कहा जाता था? उपसंपदा। यह क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा था, आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलिए, संघ में सभी के प्रवेश का एक पूरा का पूरा रखा गया था। संघ में सभी प्रवेश कर सकते थे, कुछ लोगों को छोड़ करके। और जो लोग कुछ लोगों के लिए था उसमें जैसे नौकर या फिर कोई जो ऋणी है वो, ये सारे संघ में प्रवेश के लिए नहीं थे। महिलाएं भी शुरू में नहीं था, लेकिन बाद में महिलाओं को भी प्रवेश दे दिया। तो मिला जुला कर मैं कह सकता हूँ कि संघ में सभी के लिए प्रवेश की बात थी, जिसमें जाति व्यवस्था का कोई बंधन नहीं था। मैंने शूद्र लिख दिया इसलिए क्योंकि एग्जाम के क्वेश्चन में शूद्र शब्द दे दिया गया है, तो माफ़ कीजिएगा आप लोग, मेरा कोई जाति व्यवस्था से कोई बात नहीं करना है, मेरे को एग्जाम पॉइंट भी सॉल्व करना होता है, तो भगवान को पढ़ाते हुए मैं एग्जाम का भी पॉइंट भी सॉल्व करूंगा, ठीक है। लिंग महिला दे दिया मैंने क्योंकि महिलाओं के बारे में बात किया था, और उसमें स्पेशली क्वेश्चन क्या पूछा वो मैं बता दूं कि इनमें से किनको किनके प्रवेश को संघ में <clears throat> इजाजत दे दिया गया, संघ में इजली प्रवेश था तो शूद्रों और महिलाओं को। ये बात यहाँ पे आंसर लिखा है आयोग ने और ये बात इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, तो इसको आप अदरवाइज नहीं लेंगे। चलिए ठीक है। और आनंद के, जैसा कि मैंने आपको कहा कि आनंद के कहने पे वैशाली में महिलाओं की प्रवेश की बात किया गया था और जो पहली महिला थी जिनको प्रवेश दिया गया उनकी पालन करने वाली माँ प्रजापति गौतमी थी, पहली महिला प्रजापति गौतमी। और आगे चल कर के आप जानते हैं कि आम्रपाली जैसे नगर वधू को भी वो प्रवेश देते हैं और आम्रपाली को भी प्रवेश देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग भगवान बुद्ध के बारे में। भगवान बुद्ध के बारे में अगला पॉइंट है बौद्ध संगति, और एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि मैं क्या बताऊं कि कितना इंपॉर्टेंट है, मतलब हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये जो आपके सामने में लिखा हुआ है चारों, ठीक है। चलिए भगवान बुद्ध की बौद्ध संगति की बात करते हैं। प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चौथा। सबसे पहली बात करते हैं कि भगवान बुद्ध की मृत्यु हुई थी 483 बीसी, और 483 बीसी में ही उनकी मृत्यु के ठीक कुछ ही समय बाद पहले बौद्ध कॉन्फ्रेंस का किया गया और उस समय राजा था अजात शत्रु, और जगह था राजगृह। यहाँ पे ध्यान रखिएगा चूंकि मगधों की राजधानी थी और जगह क्या था राजगृह, शासक कौन था अजात शत्रु और अध्यक्ष था महाकश्यप। तो अध्यक्ष से अगर क्वेश्चन ना पूछे, क्योंकि अध्यक्ष के क्वेश्चन कम पूछते हैं, हायर एग्जामिनेशन में पूछते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन एग्जाम में हर बार पूछते हैं। कब हुआ प्रथम, तो 483 में। कहाँ हुआ? राजगृह में। राजा कौन था? अजात शत्रु, ठीक है। उसके बाद जब द्वितीय बौद्ध संगीति की बात करते हैं तो भगवान बुद्ध के मृत्यु के 100 साल बाद, यानी पहला तो भगवान बुद्ध के मृत्यु के समय हुआ और दूसरे भगवान बुद्ध के मृत्यु के 100 साल बाद 383 ईस्वी पूर्व में हुआ था। और स्थान कहाँ था? वैशाली। अध्यक्ष थे सबकामी और राजा था कालाशोक। कालाशोक शिशुनाग वंश का राजा था, याद रखिएगा, शिशुनाग वंश का, शिशुनाग वंश का। और शिशुनागों ने, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, शिशुनागों ने, सॉरी नाग वंश का था, शिशुनाग नाग वंश का, ठीक है। और इन्होंने अपनी राजधानी कहाँ रखा था? वैशाली अपनी राजधानी बनाया था। तो यहाँ रखिएगा शिशुनाग नागवंश के संस्थापक थे, यही बात आप ध्यान रखिएगा। चलिए, कालाशोक। तृतीय बौद्ध संगति कहाँ हुआ था? 255 ईस्वी पूर्व। हालांकि इस ईस्वी पे बहुत ज्यादा अब क्या बोलते हैं कंट्रोवर्सी है कि कब हुआ था, तो मैंने 255 लिख दिया है। स्थान पाटलिपुत्र था। तृतीय का समय नहीं पूछेगा, याद रख लीजिए। पाटलिपुत्र था, शासक अशोक था, मोगलीपुत्तिस, मोगलीपुत्तिस क्या था यहाँ पे अध्यक्ष थे। और चौथा कुंडल वन है स्थान जो कि कश्मीर में है। कहाँ है? कश्मीर में।
हो सकता है कि कश्मीर दे दे आपको, कश्मीर के कुंडलवन में। और अध्यक्ष है यहाँ पे, इसके अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों पूछे जाते हैं। तो अध्यक्ष वसुमित्र है, उपाध्यक्ष अशुभघोष है और राजा कनिष्क है। और इसको ध्यान रखना कितना आसान है आपको मैं बताता हूँ, ध्यान रखिएगा। शासक कौन है पहले का? अजातशत्रु। और इसका राजधानी कहाँ था? राजगिरी। तो राजगिरी राजधानी था, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि राजगिरी में राजधानी में करेगा। कालाशोक है, इसकी राजधानी कहाँ था? कुछ समय तक आप जानते हैं कि वैशाली राजधानी शिफ्ट हुआ था किसका, आगे पढ़ लेंगे हम लोग, मगधों का, तो वैशाली में किया। शासक अशोक है, इसकी राजधानी कहाँ थी? पाटलिपुत्र, तृतीय में। चौथा में शासक कनिष्क है, इसकी राजधानी पुरुषपुर थी, लेकिन पुरुषपुर पेशावर जो आज का है, और ये स्थान कश्मीर वगैरह जो ध्यान है वो क्या बोलते हैं, कनिष्क का जगह था, कनिष्क इस जगह पे शासन करता था, तो कुंडलवन में इसकी क्या हुआ था, चौथे संगति हुई थी। कनिष्क को सेकेंड अशोक कहा जाता है, द्वितीय अशोक, ये बात हम बाद में बताएंगे आपको। द्वितीय अशोक कहा जाता है, किस लिए द्वितीय अशोक कहा जाता है? क्योंकि ये अशोक की तरह ही बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में बहुत ज्यादा योगदान दिया था। चलिए ठीक है, तो ये प्रथम है 483, द्वितीय है 383। इन दोनों का समय याद नहीं रखना है आपको। प्रथम 483, द्वितीय 383 याद रखना है। प्रथम भगवान बुद्ध के मृत्यु के समय और दूसरा भगवान मृत्यु के 100 साल बाद, ठीक है। चलिए, पहला राजगिरी है तो दूसरा वैशाली है, तीसरा पाटलिपुत्र है तो चौथा कुंडलवन है। पहला राजगिरी है तो दूसरा वैशाली है, तीसरा पाटलिपुत्र है तो चौथा कुंडलवन है। पहला में अजातशत्रु है तो दूसरे में कालाशोक है, तीसरे में अशोक है, चौथा में कनिष्क है। अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक, कनिष्क, काम खत्म। अध्यक्ष को देख लीजिएगा, महाकश्यप, सबकामी, मोगलीपुत्र और वसुमित्र। उपाध्यक्ष अश्वघोष हैं। अश्वघोष की बुद्ध चरित्र भगवान बुद्ध के बौद्ध धर्म का बहुत बड़ा ग्रंथ माना जाता है। अश्वघोष का बुद्ध चरित्र, अश्वघोष ने लिखा था बुद्ध चरित्र। हम इसके बारे में फिर से चर्चा एक बार आपसे कर लेंगे, इस बात को आप ध्यान में रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं भगवान बुद्ध के बारे में। जब आगे बढ़ते हैं तो इनके शिक्षा और उपदेश के बारे में बात करते हैं, ये क्या सिखाते हैं। तो ये भगवान बुद्ध का मूल आधार चार आर्य सत्य है। ये चार आर्य सत्य क्या है, और ये क्वेश्चन अपने आप में है कि इनके शिक्षा का या इनके उपदेश का मूल आधार क्या है, तो चार आर्य सत्य है। और ये क्या है, तो ये कहते हैं कि दुख है, संसार दुख मूलक है, संसार दुख मूलक है, पूरा संसार दुख मूलक है। दुख का कारण है, यानी कि दुख का कुछ ना कुछ कारण होगा, यानी कि दुख, संसार दुख मूलक है। क्या दुख है, तो देखो दुख का, और दुख का कारण क्या है, सिलेक्शन नहीं हुआ, दुख है, ठीक है। रिजल्ट आया, अपना रोल नंबर नहीं दिखा, दुख है।
किसी को मैसेज किए रिप्लाई नहीं आया, दुख है, ठीक है। कहीं गए कोई काम नहीं बना, दुख है। उसने वैसा कह दिया, दुख है। मतलब दुख ही दुख है। खुश की बात तो ये करते नहीं है। अब खुश कब होगा? मैसेज किया रिप्लाई आ गया तो खुशी है, लेकिन ये क्षणिक है, क्योंकि फिर दूसरा मैसेज किया और फिर अगर इस बार रिप्लाई नहीं आया तो फिर दुख है। यार पहली बार में मैसेज आ गया था, दूसरे बार में आया नहीं। पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिएगा। संसार दुखमय है। संसार क्या है? दुखमय है। दुख का कारण है, तो कारण मैंने बहुत गिनती करा दिया, कारण गिनती करा दिया ना, ठीक है, कारण गिनती करा दिया। लेकिन इसको समाप्त किया जा सकता है, दुख को समाप्त किया जा सकता है। कैसे? सिलेक्शन हो गया, टेम्पोरली दुख समाप्त हो गया कि चलो सिलेक्शन हो गया अब तो खुश है। मैसेज आ रहा है, मैसेज आते आते हुकअप हो गया, तो ये भी चलो टेम्पोरली ठीक है, हो गया। तो दुख को समाप्त करने का उपाय है, और उपाय मैंने बताया आपको, ठीक है। तो उपाय है, भगवान बुद्ध मेरे तरह नहीं है, हम तो आम लोग हैं ना, तो आम लोग की तरह बात करेंगे, भगवान बुद्ध अलग लेवल पे है। और दुख को समाप्त करने का क्या कारण है, यानी कि दुख को समाप्त किया जा सकता है और कैसे समाप्त किया जा सकता है। तो इन्होंने पहला क्या बात बताया, दुख है, दुख का कारण है, समाप्त किया जा सकता है और समाप्त करने के तरीके। ये दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, यानी दुख है, दुख का कारण है, दुख को समाप्त किया जा सकता है और इनको समाप्त करने का मार्ग क्या मार्ग है? तो इन्होंने कहा मध्यम मार्ग अपनाओ, अष्टांगिक मार्ग और मध्यम मार्ग। मध्यम मार्ग का मतलब क्या होता है, भगवान बुद्ध ने क्या कहा था वो भी बताते हैं। भगवान बुद्ध का सिंपल पॉइंट है कि तृष्णा को समाप्त कर दो, यानी कि इच्छाओं को समाप्त कर दो, सारा दुख समाप्त हो जाएगा। एक लाइन में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए भगवान बुद्ध के टीचिंग को लेकर के, तो आप कहेंगे तृष्णाओं की समाप्ति, इच्छाओं की समाप्ति। मतलब इच्छा ही नहीं रखो कि रिप्लाई आएगा, दुख ही समाप्त हो जाएगा। इच्छा ही नहीं रखो कि कुछ होगा तो दुख ही समाप्त हो जाएगा। मतलब इच्छा ही नहीं है तो दुख ही नहीं है, हो हो नहीं हो, ठीक है। जैसे जो लोग एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन नहीं करते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को, उनको थोड़ी फर्क पड़ता है कि रेलवे का रिजल्ट आया कि पीसीएस का रिजल्ट आया कि पीओ का रिजल्ट आया कि ssc का आया कि यूपीएससी का, कोई फर्क नहीं है। वो तो बस बिंदास है, उनका अपना जीवन है। तुम बोलो क्या बोल रहा है, पता नहीं कुछ बोल रहा होगा, कुछ होगा रिजल्ट का, चलो। तो जिनके पास नहीं है वो नहीं है। पॉइंट समझ में आ रहा है ना? तो इच्छा ही समाप्त कर दो। लेकिन मध्य मार्ग में ये क्या कहते हैं कि बहुत ज़्यादा किसी के प्रति लगाव। चलो मैं मध्य मार्ग ही आपको समझाता हूँ, और अष्टांगिक मार्ग यहाँ पे लिखा हुआ है, जरा मध्य मार्ग में आपको समझाऊँ, मेरे को मन कर रहा है मध्य मार्ग आपको समझाना अच्छे से, मेरा मन कर रहा है इसलिए। मध्य मार्ग क्या कहते हैं, वो कहते हैं पहला, बड़े गौर से समझना, वो कहते हैं कि किसी भी वस्तु के प्रति ज्यादा लगाव ज्यादा लगाव या ज्यादा दूरी या नफरत, दोनों नहीं होना चाहिए। मतलब इतना भी लगाव ना रखो किसी वस्तु के प्रति कि वो ना मिले तो तुम पागल हो जाओ, दीवाना, पागल, आवारा, है ना, जानते हो ना। तो ये हो जाए, इतना भी लगाव ना रखो किसी वस्तु के प्रति, और इतना भी दूरी मत रखो किसी वस्तु के प्रति कि उससे आपको नफरत पैदा हो जाए। मतलब मिले तो सही, ना मिले तो भी सही, ये मध्य मार्ग है। इतना भी आराम ना करो, आराम ना करो कि तुमको दुनिया भर का बीमारी हो जाए, डायबिटीज हो जाए, ब्लड प्रेशर हो जाए, कोलेस्ट्रॉल हो जाए, क्योंकि तुम मेहनत कर ही नहीं रहे हो। आराम हर तरह से, ठीक है ना, दिमाग चलाओ ना शरीर चलाओ। और इतना भी मेहनत ना करो कि तुम बीमार पड़ जाओ। भगवान बुद्ध, समझ रहे हैं ना, मतलब इतना भी अमीर ना हो कि तुम पागल हो जाओ पैसे के लेकर के, और इतना भी गरीब ना हो कि तुम खाने को तरस जाओ। कहने का मतलब हम लोग सही जगह पे हैं ना, मध्यम वर्ग वाले लोग हैं, सही जगह पे नहीं है। हमारी इच्छाएं और तृष्णा इतना ज़्यादा हाई है, इतना ज़्यादा हाई है कि भगवान बुद्ध अगर अभी जन्म लेते ना तो वो कहते कि बेटा तुम जैसे हो ना वैसे रहो, हमारी ज़रूरत तुमको नहीं है, तुमको पता नहीं तुमको जिसकी ज़रूरत तुम उसी के पीछे भागो, हम ना सुधार सकते हैं। ये तो उस समय जन्म लिए शुक्र है जिस समय इच्छाएं और तृष्णा कहीं लिमिटेशन में था, आज तो मतलब लिमिटेशन तोड़ तोड़ के बाहर निकल रहा है, ठीक है। चलो, तो ये भगवान बुद्ध के माध्यमिक मार्ग की बात हम लोगों ने किया। और इनके अष्टांगिक मार्ग में क्या है? सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मात, तो सम्यक आजीव। मतलब सम्यक का मतलब होता है राइट, सही, राइट, अच्छा दिमाग, अच्छा सोचो, अच्छा विचार रखो, अच्छे तरीके से देखो, समझो, हर चीज अच्छा होना चाहिए। ये एक अष्टांगिक मार्ग है। तो इतना आपसे नहीं पूछेगा क्वेश्चन, आपसे पूछेगा उनका क्या रास्ता है, तो उनका रास्ता मध्यम मार्ग है और अष्टांगिक मार्ग है भगवान बुद्ध का रास्ता। ये आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे जब बढ़ते हैं तो हम आगे क्या देखते हैं कि भगवान बुद्ध क्या कहते हैं, उसके बारे में हम लोग बात करते हैं भगवान बुद्ध के बारे में। भगवान बुद्ध ने कहा कि सभी वस्तुएं दुखमय हैं। इन्होंने कहा कि सभी वस्तुएं क्या है? दुखमय है, और दुख का मूल कारण क्या है? तृष्णा है। ये क्वेश्चन एग्जाम का बना है, ठीक है। और इसकी समाप्ति ही निर्वाण है। जब तक अपने root cause of suffering craving, जिसको हम डिजायर लिख सकते हैं, Desire, Swift Dzire नहीं, desire, it ends in nirvana, ठीक है। निर्वाण, इसका खत्म होना ही निर्वाण है। चलिए अब देखिए भगवान बुद्ध से अगला क्वेश्चन जो एग्जाम में आया, ईश्वर को नहीं मानते हैं, वो ईश्वर को नहीं मानते हैं, ठीक है। आत्मा की परिकल्पना नहीं करते हैं, मतलब आत्मा पे वो चुप हो जाते हैं लेकिन परिकल्पना नहीं करते हैं, वो नहीं मानते, इसके बारे में कोई बात नहीं करते आत्मा के बारे में, लेकिन ईश्वर को तो मानते नहीं। पुनर्जन्म को मानते हैं लेकिन पुनर्जन्म कर्म के कारण होता है, यानी कर्मों का पुनर्जन्म होता है, ये बात भी ये मानते हैं, ठीक है। उनके उपदेश का भाषा पाली था, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का बना है, और सबसे ज्यादा उपदेश श्रावस्ती में, तो ये बात तो हम लोगों ने कर लिया है। तो ध्यान रखिएगा इनके बारे में पॉइंट क्या है कि सभी वस्तुओं को दुख में मानते हैं और दुख का सबसे बड़ा कारण है इच्छा यानी तृष्णा, और इसका समाप्त हो जाना ही निर्वाण कहलाता है। और फिर ये क्या कहते हैं, आत्मा को नहीं मानते हैं, पुनर्जन्म को मानते हैं, ईश्वर को नहीं मानते हैं। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। ये तीनों एग्जाम के क्वेश्चन है, आत्मा को नहीं, ईश्वर को नहीं मानना, आत्मा को नहीं मानना और पुनर्जन्म को मानना, ये तीनों एग्जाम का क्वेश्चन है, VVI है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में आप रखिएगा, ठीक है। ये कहते हैं कि देखो ये जो सृष्टि है ये सत्य है, वास्तविक है, लेकिन इसके रचनाकार कोई ईश्वर नहीं है, ये अपने एक जो फिक्स्ड कोई पैटर्न है उसके हिसाब से ये सृष्टि चल रही है, उनका ये मानना था भगवान बुद्ध का, ठीक है। चलिए भगवान बुद्ध के बारे में हम लोगों ने बात किया, अब भगवान बुद्ध के कुछ टीचिंग्स देखते हैं, उनके कुछ पॉइंट्स देखते हैं। एक टीचिंग्स है प्रतीत समुत्पाद। प्रतीत समुत्पाद ये पाली भाषा में शब्द है जिसका मतलब क्या होता है कि किसी वस्तु के होने से किसी अन्य वस्तु की उत्पत्ति, यानी कि इसका मतलब ये होना है कि अगर मैं हूं तो मुझसे जो उत्पत्ति होगा तो मेरे कारण किसी चीज़ की उत्पत्ति होना। जैसे कोई वैज्ञानिक है और उसके होने से बिजली आ गई तो ये हो गया, या फिर कोई मैं हूं और मेरे होने से कोई संतान उत्पन्न हो गया तो वो हो गया। तो किसी वस्तु के होने से किसी वस्तु की अन्य वस्तु की उत्पत्ति, यही प्रतीत समुत्पाद कहलाता है, ठीक है। इसी के अंतर्गत क्षणभंगवाद और नरात्मवाद की बात भी करते हैं। क्षणभंगवाद का मतलब क्या होता है कि जो क्षण निकल गया वो दोबारा नहीं आएगा। जैसे होता है इतिहास लौट के आता है, ऐसा कुछ नहीं है। जो क्षण निकल गया वो दोबारा नहीं आएगा, वो क्षण दूसरे तरीके से आएगा लेकिन दोबारा नहीं आएगा। जैसे उनका कहना है कि जो बूंद पानी का बह गया और बहकर समुद्र में समाहित हो गया वो बूंद दोबारा नहीं आएगा। वो वर्षा होकर के जो बूंद आएंगे फिर वो कुछ और होगा, उसकी प्रकृति कुछ और होगी, उस दूसरे तरीके का होगा, लेकिन जो बूंद निकल गया वो निकल गया। तो वो कहते हैं कि जो निकल गया वो निकल गया, ठीक है। उसके बाद 10 शील सिद्धांत भी देते हैं। 10 शील सिद्धांत ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है, जिसमें वो कहते हैं अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, व्यभिचार का त्याग, मद सेवन नहीं करना, समय भोजन नहीं, सुखप्रद बिस्तर नहीं, धन संचय नहीं, स्त्रियों से दूर। तो ये सारी बातें ये यहाँ पे कहते हैं, ध्यान रखिएगा। 10 सील का सिद्धांत आपको ये याद नहीं रखना है, आपको याद रखना है 10 सील का सिद्धांत, यानी कि यहाँ पे लिखा हुआ है डॉक्ट्रिन ऑफ the seal, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है। तो भगवान बुद्ध के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे बात किया है। अब <clears throat> ध्यान रखिएगा इनके बारे में कुछ कुछ और बातें, जैसे ये भगवान बुद्ध के शाखाएं जो दो भागों में बटा था वो, ये भी बात कर लेते हैं, और इनके कुछ साहित्य के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए बौद्ध धर्म को दो भागों में बट गया आगे चल करके, हीनयान और महायान। तो हीनयान के बारे में बात करते हैं, फिर महायान के बारे में बात कर लेंगे। हीनयान का मतलब है कम या साधन रहित होना, ठीक है, कम या साधन रहित होना। इनको रूढ़िवादी संप्रदाय कहते हैं, किस लिए? क्योंकि ये बुद्ध के मूल शिक्षाओं पे बिलीव करते हैं। हीनयान वाले, नाम ही है हीनयान, बुद्ध के मूल शिक्षाओं पे बिलीव करते हैं और इसलिए इसको रूढ़िवादी करते हैं। ये बुद्ध की मूर्ति का पूजा नहीं करते हैं क्योंकि भगवान बुद्ध मूर्ति पूजा के फेवर में नहीं थे। और व्यक्तिगत मोक्ष की परिकल्पना करते हैं कि इंसान को अपने मोक्ष की प्राप्ति के लिए व्यक्तिगत रूप से प्रयास करना चाहिए, ऐसा हीनयानियों का मानना है। और अंतिम लक्ष्य निर्वाण है, यानी कि तृष्णाओं की समाप्ति करना ही अंतिम लक्ष्य है। सम्राट अशोक हीनयान के अनुयायी थे सम्राट अशोक, और कनिष्क महायान के अनुयायी थे। दोनों में अंतर है, अशोक हीनयानी था और कनिष्क महायानी था। इस बात को अच्छे तरीके से आप समझिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है। लेकिन हीनयान को अगर समझना है तो एक शब्द समझ लिए, ये भगवान बुद्ध के मूल उपदेश का समर्थक है और उनके मूल उपदेश में मूर्ति पूजा नहीं है तो मूर्ति पूजा के समर्थक नहीं है। और उनके मूल उपदेश को अगर रूढ़िवादी आप कहते हैं तो रूढ़िवादी इनको मान लीजिए, जो भी बात आप समझ लीजिए हीनयान के बाद। महायान जबकि इनके ठीक विपरीत उदारवादी है महायान, यानी कि महायान ज्यादा बड़ा साधन की बात करता है, वहाँ हीनयान का मतलब छोटा साधन, यानी कि आप व्यक्तिगत रूप से सूक्ष्म दृष्टि रखता है हीनयान। छोटा साधन का मतलब होता है सूक्ष्म दृष्टि, और महायान का मतलब ये ब्रॉड मानसिकता का है और ये बड़े दृष्टि से चीज़ों को देखना शुरू करता है। और इसलिए देखिएगा ये उदार है और परिवर्तनवादी है, साथ साथ ये भगवान बुद्ध के मूर्ति का पूजा करते हैं। बुद्ध को भगवान की अवधारणा दरअसल महायान ने ही दिया है, ये बात आप समझ लीजिएगा, ठीक है। मूर्ति की पूजा करना या महायानियों का ही then है। और ये सभी के आध्यात्मिक उत्थान की बात करता है, यानी कि ये नहीं कहता कि कोई व्यक्तिगत रूप से प्रयास करेगा, बल्कि भगवान या भगवान के रास्ते पे चलने वाले हमारा ये कर्तव्य है कि सभी का मोक्ष का उत्थान हो, सभी को मोक्ष मिले, सभी को आध्यात्मिक उत्थान हो, ठीक है। और अंतिम लक्ष्य वहाँ निर्वाण नहीं है, बोधिसत्व है, और बोधिसत्व का मतलब होता है सभी का उत्थान करना। कनिष्क महायान बौद्ध का समर्थक था और अशोक हीनयान बौद्ध का समर्थक था। तो महायान और हीनयान में बेसिक अंतर क्या है? तो हीनयान वाले जो है ना वो भगवान बुद्ध के मूल उपदेश पे बिलीव करते हैं, महायान वाले परिवर्तनवादी है। हीनयान वाले मूर्ति पूजा नहीं करते हैं, महायान वाले मूर्ति पूजा करते हैं। हीनयान वाले सूक्ष्म दृष्टि रखते हैं, व्यक्तिगत उत्थान की बात करते हैं, और महायान वाले होलिस्टिक अप्रोच रखते हैं, यानी सभी के उत्थान को अपनी जिम्मेवारी मानते हैं। इस बात को समझ लीजिएगा, अशोक हीनयानी है और कनिष्क महायानी है, ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे बौद्ध साहित्य के बारे में हम लोग बात करते हैं। बौद्ध साहित्य, सबसे पहले तो बौद्ध साहित्य जो था वो कौन से लैंग्वेज में है, तो पाली में है। ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। और बौद्ध साहित्यों में कुछ बात हम आपको बताते हैं। सबसे पहले त्रिपिटक, देखना ना, त्रिपिटक, त्रिपिटक कौन, त्रि मतलब तीन, पिटक मतलब टोकरी, पिटक का मतलब क्या होता है, बास्केट, टोकरी, पिटक, त्रि मतलब तीन, तीन टोकरी। वो कौन कौन सा टोकरी है? पहला है विनय पिटक, किसने लिखा है? उपाली। विनय पिटक क्या है? Collection of rules of the union, union नहीं संघ, सॉरी संघ, संघ के नियमों का संग्रह, ठीक है। सुत पिटक, सुत पिटक क्या है? कलेक्शन ऑफ टीचिंग्स, किसने लिखा? आनंद, यहाँ पे लिखा हुआ, उपदेशों का संग्रह। अलग अलग पूछ लिया जाता है कि सुत पिटक में क्या है, विनय पिटक में क्या है, अभिधम्म पिटक में क्या है। तो अभिधम्म पिटक बौद्ध धर्म के दर्शन है, तो विनय पिटक संघ का नियम, सुत पिटक क्या है, उपदेशों का संग्रह, अभिधम्म पिटक क्या है, दर्शन है, ठीक है। ये बात हो गया। जातक कथा है, the very important जातक कथा है, पिछले जन्म की कहानी, और किसने लिखा है, तो आम लोगों के द्वारा लिखा गया है। ये दरअसल एक तरीके का पिक्चराइज किया हुआ है, फोटो वोटो बना करके जातक कथाओं को, जो बुद्ध धर्म के पिछले जन्म की पूरी की पूरी कहानी है। ये सब एक तरीके का कल्पना है जिसको आप समझ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि भगवान बुद्ध खुद जो है ना इतने परेशान थे अपने जन्म को लेकर के, अपने फैमिली को लेकर के, जैसा कि आपने देखा, और फिर जब उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है तो किस तरीके से उपदेश फैलाना शुरू होते हैं। बाद में चल कर बहुत सारी बातें शुरू हो जाती है जिसमें जातक कथाएं और ये सब जुड़ना शुरू हो जाता है। तो भगवान बुद्ध के पिछले जन्म की कहानी है। मिलिंद पन्हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नागसेन ने लिखा है। इंपॉर्टेंट इसलिए है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे राजा मिलिंद जो कि एक यूनानी राजा था, मिनांडर उसका नाम था, जो कि बौद्ध धर्म से प्रभावित होकर के अपना नाम मिलिंद रख लिया। और राजा मिलिंद और नागसेन जो इसके राइटर हैं, उनके बीच में जो कन्वर्सेशन है, उनके बीच में जो बातचीत है, उसके ऊपर ये किताब है मिलिंद पन्हो। यह क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है। तो मिलिंद पन्हो क्या है? नागसेन और राजा मिलिंद के बीच का क्या है, वाद विवाद है, क्वेश्चन आंसर का पॉइंट है। और राजा मिलिंद नागसेन से इतना प्रभावित होता है कि बौद्ध धर्म अपना लेता है और अपना नाम मिनांडर से मिलिंद कर लेता है, ठीक है। चलिए, बुद्ध चरित्र, अश्वघोष का बुद्ध चरित्र, ये बात हमने आपको बताया कि भगवान बुद्ध से रिलेटेड ये यानी कि बौद्ध साहित्य का बहुत इंपॉर्टेंट किताब है बुद्ध चरित्र। चलिए अब आगे बात करते हैं भगवान बुद्ध से रिलेटेड हुए कुछ पॉइंट जिसके बारे में हम लोग बात करते हैं कि उनके कुछ जो प्रतीक हैं उसके बारे में एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। जन्म कमल और सांड, यानी कि कमल और बुल, और ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है बुल के बारे में कि बुल का क्या है, कमल से तो जान जाता है, बुल तो इनके जन्म से है। गृह त्याग घोड़ा, ज्ञान पीपल, निर्वाण पद चिन्ह, मृत्यु स्तूप, ठीक है, और आगे कुछ पॉइंट, इसको याद रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। कैसे, और बड़ा आसान है, कैसे देखो, जन्म हुआ तो बहादुर के रूप में जन्म हुआ तो सांड कह लीजिए, कमल फूल की तरह जन्म हुआ।
घर छोड़े, रथ से छोड़ा तो घोड़ा कह सकते हैं कि घोड़ा पर गए घर छोड़ दिए, तो उससे याद रख सकते हैं। ज्ञान, अब पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान हुआ तो पीपल। निर्वाण यानी कि जन्म मरण से मुक्ति और तृष्णाओं की समाप्ति, तो एक तरीके का एक मार्क जो स्टोन है उसको किया, ठीक है, मतलब कि एक माइल स्टोन बना दिया तो पद चिन्ह है। मृत्यु यानी कि स्तूप, जो मृत्यु होती है ना बौद्ध या भगवान बुद्ध का या भगवान बुद्ध से जुड़े हुए जितने भी शिक्षाएं देने वाले लोग हैं, जो क्या बोलते हैं उनको, भिक्षु भिक्षिणी है, तो उनकी जो भी जिसको मॉन्क बोला जाता है, तो उनकी जब मृत्यु होती है ना तो उनके ऊपर स्तूप बना दिया जाता है, स्तूप। तो स्तूप महापरिनिर्वाण से जुड़ा हुआ है स्तूप। अभी स्तूप क्या होता है तो मैं आपको अगर बताऊं तो यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ चीज़ें और मैं आपको बता देता हूँ। स्तूप भगवान बुद्ध या बुद्ध भिक्षुओं जिसको मॉन्क बोलते हैं उसके अवशेष पर बना हुआ स्थापत्य होता है, वह स्तूप होता है। बिहार जहाँ बौद्ध भिक्षुओं के रहने का निवास स्थान होता है और चैत्य प्रार्थना स्थल होता है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा है, ठीक है, ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा है, तो इसको भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। चलिए अब मैं आपको थोड़ा सा स्तूप बताता हूँ, स्तूप क्या होता है। देखिए ये अर्ध गोलाकार होता है स्तूप। स्तूप के ऊपर में एक बड़ा क्या बोलते हैं इसको, हर्मिका बोलते हैं, जो कि पवित्र स्थल है, हर्मिका, ऊपर में हर्मिका बोलते हैं। ये चबूतरे पे होते हैं, तो ये चबूतरा है, ध्यान रखिएगा, ये चबूतरे पे बना होता है स्तूप, ठीक है, चबूतरा है। स्तूप का एक यहाँ पे द्वार, अंदर का द्वार होता है। इसके चारों तरफ परिक्रमा स्थल होता है, जिसको परिक्रमा करने वाले परिक्रमा स्थल होता है, जहाँ परिक्रमा करते हैं चारों तरफ। और इसके सामने में तोरण द्वार होता है, जो एंट्री गेट है, एंट्री गेट, ये तोरण द्वार है, ठीक है, तोरण द्वार, तोरण द्वार है। ये परिक्रमा स्थल है, यहाँ परिक्रमा किया जाता है, ये एंट्री है, यहाँ पे अंदर जाते हैं। ये हर्मिका है जो सबसे पवित्र माना जाता है, पवित्र माना जाता है। और ये क्या है, ये चबूतरा है जहाँ पे स्तूप का निर्माण होता है। ये क्या है, अर्धगोलाकार है, तो ये स्तूप होता है। स्तूप ऐसे ही होते हैं, ठीक है। ये एंट्री गेट है, यह ध्यान रखिएगा, जिसको हम तोरण द्वार कहते हैं बौद्ध में, ठीक है ना। चलिए उसी तरीके से बिहार है और चैत्य है, जो प्रार्थना स्थल होता है, बिहार निवास स्थान होता है। ये क्वेश्चन अलग अलग से पूछा जाता है। स्तूपों में उनका जो रेलिक्स है यानी अवशेष है, उसको रख करके उसके ऊपर स्तूप बनाया जाता है। हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। भगवान बुद्ध के बारे में अगर कुछ ऐसा पॉइंट है तो हम दिखा देते हैं। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है वो ये है कि सबसे बड़ी मूर्ति बमियान अफगानिस्तान में, जिसको आप जानते हैं तोप के गोले से तोड़फोड़ कर दिया गया है। शून्यवाद का सिद्धांत नागार्जुन ने दिया था, ये भी क्वेश्चन एग्जाम के है। और भगवान बुद्ध का जन्म स्थान लुम्बिनी में है, ये अशोक के लुम्बिनी रम्मीदेई स्तंभ में वर्णित है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो एग्जाम का क्वेश्चन बना है, इससे ज़्यादा और हम लोग कुछ नहीं भगवान बुद्ध के बारे में बात करने वाले हैं। तो भगवान बुद्ध के बारे में हम लोगों ने बहुत सारी बातें किया है, ये बात आप देख रहे हैं, समझ रहे हैं। अब भगवान बुद्ध से बात करते हैं भगवान जैन के बारे में। एक बात ध्यान रखिएगा कि भगवान बुद्ध और भगवान जैन के बारे में हम थोड़ा सा रिवीजन बुद्ध का कराते हुए चलेंगे और जैन को बताते हुए चलेंगे। इससे क्या होगा कि आप रिवीजन कर पाएंगे अच्छे तरीके से। चलिए अब हम लोग भगवान जैन के बारे में बात करेंगे। तो इससे पहले आपने भगवान बुद्ध देखा, अब भगवान जैन के बारे में बात कर लेते हैं, इनके टीचिंग्स और इनके बारे में कुछ कहानियों के बारे में। जिस तरीके से भगवान बुद्ध को बताए थे वैसे ही भगवान जैन को बताएंगे और एक कंपैरिजन करते हुए हम चीज़ों को चलेंगे, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं भगवान जैन के बारे में। देखिए <clears throat> comparison करते हुए चलेंगे। जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव थे, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? ऋषभदेव। और ये पहले तीर्थंकर भी थे, यानी कि जैन धर्म में टोटल कितने तीर्थंकर हुए? 24 तीर्थंकर, जिसमें पहले कौन है? ऋषभदेव। दूसरे कौन है? अजीतनाथ। 22वें कौन है? अरिष्टनेमिनाथ, सॉरी 22वें। 23वें कौन है? पार्श्वनाथ। और 24वें है भगवान महावीर। और ऐसा कहा जाता है कि ऋषभदेव और अरिष्टनेमिनाथ, यानी कि ये दोनों का जो चर्चा है वो वेद में है, ऋग्वेद में है। इन दोनों का चर्चा ऋग्वेद में है। तो आप ये समझ लीजिए कि ये कितना पुराना धर्म है या कितना पुराना ये सेक्ट है, ठीक है। तो ऋषभदेव और अरिष्टनेमिनाथ का चर्चा किसमें? ऋग्वेद में है। लेकिन जब जैन धर्म हमारे समझ में आता है तो हमें सबसे पहले भगवान महावीर ही समझ में आते हैं। तो थोड़ा सा पार्श्वनाथ के बारे में बात करेंगे और फिर भगवान महावीर के बारे में बात करना हम लोग शुरू कर देते हैं। तो पार्श्वनाथ के बारे में अगर हम बात करते हैं तो ये काशी के रहने वाले थे, अश्वसेन के पुत्र थे, यानी कि ये भी क्षत्रिय थे, राजा के पुत्र थे। 30 साल की उम्र में घर त्याग दिया था और ज्ञान की प्राप्ति ने समेध पर्वत पे हुआ था। ज्ञान की प्राप्ति समेध पर्वत पे। इनका प्रतीक चिन्ह सर्प है और इनके द्वारा जो शिक्षा दी गई है ये क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है, यही सबसे इंपॉर्टेंट है और इसलिए भगवान पार्श्वनाथ को पढ़ा जाता है। इनके द्वारा जो शिक्षा दी गई है वो है अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, 4 शिक्षाएं दी गई है। और ये क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है कि भगवान पार्श्वनाथ के द्वारा कितने शिक्षा दी गई है, तो 4 शिक्षाएं दी गई है। कौन कौन सा है? तो अहिंसा, सत्य, अस्तेय और परिग्रह। और पांचवा शिक्षा जो ब्रह्मचर्य है वो भगवान महावीर ने जोड़ा है। और ये भी क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है कि पांचवा शिक्षा किसने जोड़ा है, तो भगवान महावीर ने जोड़ा है। ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा। तो अब आगे चलते हैं और सीधे भगवान महावीर की तरफ हम लोग चलते हैं। महावीर जैन, भगवान महावीर, ठीक है। भगवान महावीर से ही नॉर्मली जैन धर्म जब होता है तो भगवान महावीर के बारे में जानते हैं लोग। पार्श्वनाथ के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, आम लोग जो जैन धर्म से रिलेटेड है उनकी बात नहीं कर रहे हैं, उनके सम्मान का एक अलग कहानी है, जो आम लोग हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं। भगवान महावीर के बारे में बात करें तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये 24वें और अंतिम तीर्थंकर है। इनके बाद भगवान जैन धर्म में कोई तीर्थंकर नहीं हुआ, तो 24वें और अंतिम तीर्थंकर है और इनको वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है जैन धर्म का। ये क्वेश्चन एग्जाम का है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। मैं हर जगह पीबीआई नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम का है।
बचपन का नाम इनका वर्धमान है। भगवान बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। मैं कंपैरिजन करते हुए चलता हूँ। जन्म इनका 540 ईस्वी पूर्व में हुआ है, उनका जन्म 563 ईस्वी पूर्व में हुआ था, यानी कि 563 से उल्टा चलते 540, तो भगवान बुद्ध और भगवान जैन के बारे में आप बात ध्यान में रख लीजिएगा। स्थान इनका कुंडग्राम है और उनका स्थान था लुम्बिनी। ये बात शायद मैंने नहीं बताया तो मैं बता दूं, भगवान बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी, जो यूपी वाले कहते हैं मेरा है और क्या बोलते हैं नेपाल वाले कहते हैं मेरा है। तो जो भी हो, लुम्बिनी में जन्म हुआ था भगवान बुद्ध का। और इनका जन्म हुआ है कुंडग्राम वैशाली, जिस वैशाली के बारे में बात कर रहे थे उसी वैशाली में, बिहार के वैशाली में, ठीक है। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ है और भगवान बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन था, जानते हैं। और भगवान बुद्ध का नाम था सिद्धार्थ और भगवान महावीर के पिता का नाम है सिद्धार्थ। वहाँ भगवान बुद्ध का ही नाम था सिद्धार्थ, यहाँ भगवान महावीर के पिता का नाम है सिद्धार्थ, याद रखिएगा। तो भगवान बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन था, तो भगवान महावीर के पिता का नाम क्या है? सिद्धार्थ। और ये ज्ञात्रिक कुल के क्षत्रिय थे और उनके राजा थे, ज्ञात्रिक कुल के। और भगवान बुद्ध शाक्य कुल के क्षत्रिय और उनके पिता राजा थे, ठीक है। भगवान महावीर के माता का नाम त्रिशला है, त्रिशला जो लिच्छवी के राजकुमारी प्रसेनजीत की, सॉरी चेतक की बहन है, लिच्छवी की राजकुमारी चेतक की बहन है। और भगवान बुद्ध के माता का नाम था महामाया, जो कौशल राज नरेश प्रसेनजीत की बहन है, ध्यान रखिएगा। ये राजा चेतक की बहन है लिच्छवी का, और वो प्रसेनजीत के बहन है कौशल के, ठीक है। उनका नाम महामाया है, इनके महावीर का नाम, महावीर के माता का नाम त्रिशला है। चलिए, भगवान बुद्ध का नाम यशोधा है बीबी का, और भगवान महावीर के बीबी का नाम भी यशोदा है। हालांकि उनके बीबी का नाम यशोधरा है और इनके बीबी का नाम यशोदा है, ठीक है। और दोनों ने अपने वाइफ को छोड़ दिया, यानी घर छोड़ दिया था, और दोनों महान बन गए। भगवान बुद्ध और भगवान महावीर की बात कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी के वाइफ का नाम भी यशोदा बेन है और उन्होंने अपनी वाइफ को छोड़ दिया और भारत के प्रधानमंत्री बन गए। तो शायद मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ आपको। चलिए, भगवान बुद्ध का एक बेटा हुआ था जिनका नाम राहुल था, और भगवान महावीर को एक बेटी हुआ जिसका नाम अनुनज्जा प्रियदर्शनी था, ठीक है। चलिए, और भगवान महावीर का दामाद है तो जमाली इनका दामाद है, जो इनका पहला शिष्य भी था जमाली। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे भगवान महावीर के दामाद का नाम, तो दामाद से क्वेश्चन शायद पूछेगा, इनसे इनके पहले शिष्य का नाम पूछ देगा जो कि जमाली था, और जमाली इनका दामाद भी था, यानी कि इनकी बेटी का हस्बैंड आप जानते हैं दामाद ही होता है, इतना बताने की जरूरत हमें नहीं था। चलिए आगे अगर हम बात करें तो ये 30 वर्ष की उम्र में घर को त्याग देते हैं और वो 29 वर्ष की उम्र में घर को त्यागते हैं। कौन? भगवान बुद्ध, 29 वर्ष की उम्र में। चलिए, इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है भगवान महावीर को जिरम्भी ग्राम के निकट रेजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे ज्ञान की यानी कैवल्य की प्राप्ति होती है, जबकि भगवान बुद्ध को कहाँ ज्ञान की प्राप्ति होती है? बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे निरंजना नदी के किनारे वैशाख पूर्णिमा के दिन उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। यहाँ पे साल वृक्ष है, वहाँ पे पीपल वृक्ष है। यहाँ पे बराकर या ऋजुपालिका नदी है, वहाँ पे निरंजना या फल्गु नदी है। इनको ज्ञान कैवल्य कहा गया, वहाँ निर्वाण कहा गया। याद ध्यान रखिएगा। इनका प्रतीक चिन्ह सेन है, शेर है। और ज्ञान प्राप्ति के बाद भगवान बुद्ध को यानी कि सिद्धार्थ को बुद्ध कहा गया और इनको जिन कहा गया, इसका मतलब होता है विजेता। इनको महावीर कहा गया, जिसका मतलब होता है अतुल पराक्रमी। इनको अहर्त कहा गया, जिसका मतलब होता है पूज्य। इनको निर्ग्रंथ कहा गया, जिसका मतलब होता है बंधनहीन। तो इनको बहुत सारे कहा गया। इनको ज्ञान प्राप्ति के बाद जिन कहा गया, विजेता, महावीर कहा गया, अहर्त कहा गया, निर्ग्रंथ कहा गया, जिसका मतलब होता है बंधनहीन। तो ये सारे इनके कहा गया। 30 वर्ष उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। भगवान महावीर को भगवान बुद्ध के साथ रिलेटेड करते हुए चले हम, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। 468 ईस्वी में इनकी मृत्यु होती है पावापुरी राजगीर में, और उनकी मृत्यु होती है 483 ईस्वी पूर्व में कुशीनगर में, यानी कि कुशीनारा कुशीनगर में उनकी मृत्यु होती है, जो मल्लों की राजधानी थी ये पावापुरी राजगीर में। और इनका पहला उपदेश है विपुलचल पहाड़ी राजगृह में, और उनका पहला उपदेश था सारनाथ में। यह भी बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए 5 महाव्रत की बात करते हैं। 5 महाव्रत, उन्होंने 10 सील की बात किया था, ये 5 महाव्रत की बात करते हैं: अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। और आप जानते हैं कि पहला जो 4 है, अहिंसा, सत्य, अस्तेय और अपरिग्रह, ये पार्श्वनाथ के द्वारा दिया गया था। और ब्रह्मचर्य किसके द्वारा दिया गया? तो ब्रह्मचर्य व्रत भगवान महावीर के द्वारा जोड़ा गया। ये भगवान एग्जाम का क्वेश्चन है, यही बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए, जैन भी संसार को दुखमूलक मानते हैं। ये मानते हैं कि संसार वास्तविक है, लेकिन ईश्वर इसके सृष्टिकर्ता नहीं है। लेकिन ईश्वर को ये मानते हैं। देवताओं का स्थान जिन से नीचे रखा, इसका मतलब है कि देवता को ये मानते हैं, जबकि भगवान बुद्ध देवता को यानी ईश्वर को नहीं मानते हैं। बुद्ध ईश्वर को नहीं मानते हैं, जैन ईश्वर को मानते हैं, लेकिन जैन ईश्वर को अपने से नीचे रखते हैं, यानी कि जिन से नीचे रखते हैं। जैन कहते हैं कि संसार है लेकिन इसके सृष्टिकर्ता ईश्वर नहीं है, और ये बात कहीं ना कहीं भगवान बुद्ध से भी रिलेटेड था, तो यही बात आप समझ में रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे भगवान जैन के बारे में बात करते हैं। जैन पुनर्जन्म को मानते हैं, आपको पता है, और भगवान बुद्ध भी पुनर्जन्म को मानते हैं, ये भी बात आपको पता है। वेदों की सत्ता को नकारा, यानी वेद को नहीं मानते हैं जैन। वर्ण व्यवस्था को स्वीकार करते हैं, भगवान बुद्ध वर्ण व्यवस्था के ऊपर ज्यादा बात नहीं करते हैं। भगवान जैन आत्मा को मानते हैं, भगवान बुद्ध आत्मा को नहीं मानते हैं, ये बात आप जानते हैं। ये आत्मा पे चुप रहते हैं भगवान बुद्ध। अंतिम लक्ष्य निर्वाण की प्राप्ति है, उनका भी अंतिम लक्ष्य निर्वाण की प्राप्ति है। हालांकि यहाँ पे कैवल्य शब्द का प्रयोग किया जाना चाहिए तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। और जीवों को, आत्मा को भौतिक तत्वों से मुक्त, यानी कि जो भौतिकता की बात हमने यहाँ भगवान बुद्ध में किया था, वही भौतिकता की बात भगवान जैन में भी हम करेंगे, ये बात आप ध्यान रखिएगा।
और अहिंसा पे सबसे ज़्यादा बल दिया है। और ये बात आप जानते हैं कि भगवान बुद्ध भी अहिंसा की बात करते हैं, भगवान जैन भी अहिंसा की बात करते हैं और महात्मा गांधी भी अहिंसा की बात करते हैं। मतलब अहिंसा हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा पॉइंट है, ठीक है। चलिए, जैन धर्म में कृषि भी वर्जित है, यानी कि कृषि कार्य भी नहीं करे, क्योंकि कृषि कार्य से भी जीवों की हत्या होती है। तो अहिंसा पे कुछ ज़्यादा ही बल देते हैं और इसी कारण जैन धर्म को लेकर के बहुत सारा बात भी है, जैसे कृषि नहीं करेगा तो पेट कैसे भरेगा, है ना। अब जैन, ज़्यादातर जैनी लोग देखेंगे व्यापारी होते हैं, व्यापारी होते हैं। और जैन धर्म मानने वाले लोग गांव में आपको नहीं मिलेंगे। अगर पूरे जैन धर्म के आबादी में अगर 0.1% आबादी भी गांव में होगा तो शायद आप जानते होंगे मुझे कोई नहीं मिला है। और जैनी सारे शहर में मिलेंगे और सब व्यापारी होंगे, ये बात आप समझ लीजिए, लगभग सब व्यापारी होंगे, ठीक है। तो अगर ये कृषि को मना करते हैं तो वो व्यापारी भी खाना क्या खाएगा, तो मतलब दूसरा जीव हत्या करके कृषि करे और आप उसको खाना खाए तो आपको फल मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। यहाँ पे कुछ कंट्रोवर्सी हम पैदा करना चाहते हैं, मेरे मन में ऐसा नहीं है, मैं बस ऐसे ही बोल रहा हूँ। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं, त्रिरत्न की बात करते हैं। इनके त्रिरत्न क्या है? देखिए भगवान बुद्ध के त्रिरत्न क्या थे? बुद्ध, धम्म और संघ। भगवान बुद्ध के त्रिरत्न थे बुद्ध, धम्म और संघ। जैनियों के त्रिरत्न है सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण। ये जैनियों के त्रिरत्न है, यानी कि शंका विहीन ज्ञान, सत्य में विश्वास और सुख दुख के प्रति संभाव। ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। तो जैनियों के त्रिरत्न क्या है? सम्यक ज्ञान, दर्शन और आचरण। उनके है बुद्ध, धम्म और संघ। चलिए ठीक है, ज्ञान के तीन स्रोत है, यानी कि जैन धर्म में ज्ञान के तीन स्रोत है, प्रत्यक्ष, अनुमान और तीर्थंकरों के वचन। यानी प्रत्यक्ष रूप से जो देखते हैं, अनुमान जो लगाते हैं और जो तीर्थंकर बोले वो, तो वो ज्ञान के तीन पॉइंट है इनके बारे में। और ये क्या कहते हैं कि विभिन्न स्वरूपों में चीजों को व्यक्त किया। कैसे कहा? देखो, क्या है मतलब कोई भी चीज है, नहीं है कोई भी चीज नहीं है, है और नहीं है, है भी और नहीं है, कहा नहीं जा सकता, कहा नहीं जा सकता, है किंतु कहा नहीं जा सकता, नहीं है किंतु कहा नहीं जा सकता, और है नहीं है और कहा नहीं जा सकता। यानी है, नहीं है, कहा नहीं जा सकता, है किंतु कहा नहीं जा सकता, नहीं है किंतु कहा नहीं जा सकता, ठीक है, और है नहीं है किंतु कहा नहीं जा सकता। ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए, अब इनका एक फिलोसफी है स्यादवाद। स्यादवाद, स्यादवाद या अनेकांतवाद, इसका मतलब क्या होता है? शायद। ये क्या कहना चाहते हैं कि केवल कुछ ही शर्तों में कोई चीज़ सही या कोई चीज़ गलत है पूर्ण रूप से नहीं कहा जा सकता है। कहने का मतलब ये है कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको अगर मैं अच्छे तरीके से आपको समझाऊं तो मेरी बात गौर से समझिएगा।
ये कहना ये चाहते हैं, स्यादवाद के सिद्धांत के बारे में बात कर रहे हैं, ये कहना ये चाहते हैं कि जो भी चीज़ आप मानते हैं कि सत्य है, जरूरी नहीं है कि वो सत्य हो। जैसे अगर आप कहते हैं कि sun rises in the east और इसको आप यूनिवर्सल ट्रूथ मान लिए तो जरूरी नहीं है, क्योंकि जब आप शुक्र ग्रह पे जाएंगे तो sun rises in the west, यानी कि शुक्र ग्रह पे सन पश्चिम में उगता है, तो स्थान बदलने से सत्य बदल गई। ठीक है, चलिए, शराब पीना अगर आपके लिए गलत है तो कुछ ऐसे कंट्रीज और कुछ ऐसे क्या बोलते हैं परंपरा है जहाँ पे शराब पीना अच्छा माना जाता है, तो उस परंपरा की दृष्टि से सही है, आपके परंपरा की दृष्टि से गलत है। तो कुछ भी पूर्ण रूप से सही नहीं है। अगर चोरी करना गलत है, हर परंपरा में चोरी करना गलत है, लेकिन चोर के नज़र से, यानी कि वस्तुनिष्ठ, यहाँ पे एकदम व्यक्तिनिष्ठ हो जाओ, व्यक्ति पे बात करो तो व्यक्ति की तरफ से वो सही है क्योंकि उसको कोई चीज़ मिल गया है। तो पॉइंट समझिएगा, हर चीज़ जो है ना एकदम से सही और एकदम से गलत नहीं होता है। जिस चीज़ को आप बोलते हैं कि एकदम गलत है वो बिल्कुल मतलब यूनिवर्सल कुछ नहीं है, ठीक है, यूनिवर्सल कुछ नहीं है। यही है स्यादवाद का सिद्धांत जो हमने एग्जाम्पल से आपको समझाने की कोशिश किया है। अब जैन धर्म भी दो भागों में बट गया, जैसे बौद्ध धर्म दो भागों में बटे थे, महायान और हीनयान में। तो जो अंतर वहां पे दिखाई देता है ऑलमोस्ट वही बात है, नाम बदल गया, दिगंबर और श्वेतांबर। जो दिगंबर है वो भद्रबाहु के फॉलोअर है और जो श्वेतांबर है वो अस्थूल भद्र के फॉलोअर है। जो दिगंबर है उनका केंद्र कर्नाटक है और जो श्वेतांबर है उसका केंद्र कहाँ है, पटना है। दिगंबर वस्त्र धारण नहीं करते हैं, श्वेतांबर श्वेत वस्त्र धारण करते हैं। दिगंबर पांच महाव्रतों का पालन करते हैं, दिगंबर श्वेतांबर चार महाव्रतों का पालन करते हैं। दिगंबर जो है ना बड़े कठोर मठ संबंधी नियम है, इनका उदार है, ध्यान दीजिएगा। महिलाएं तीर्थंकर नहीं हो सकती, यहाँ महिलाएं भी तीर्थंकर नहीं होगा। मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते, मूर्ति पूजा में विश्वास करते हैं। अब अगर इसको अच्छे तरीके से समझाओ तो वो कुछ ऐसा है कि दिगंबर और श्वेतांबर, दिगंबर जो है ना जो भगवान बुद्ध या तीर्थंकर के मूल वचन है उस पर बिलीव करते हैं, श्वेतांबर थोड़े से चेंज है यानी परिवर्तनवादी है। जैसे ये नंगे रहना पसंद करते हैं, ये श्वेत वस्त्र धारण करते हैं। इनका केंद्र कर्नाटक है, इनका केंद्र पटना है, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। उसके बाद यहाँ महिलाओं का बहुत ज़्यादा ऊंचा स्थान नहीं है, यहाँ महिलाएं ऊंचा स्थान यानी तीर्थंकर भी बन सकती है, देख रहे हैं। ये मूर्ति पूजा पे बिलीव नहीं करते हैं, ये मूर्ति पूजा पे बिलीव करते हैं, ये भी बात आप देख रहे हैं। इसके फॉलोअर जो है ना भद्रबाहु है और इसके स्थल बाहु है या स्थूल भद्र है, ये भी बात जानते हैं। तो ये दोनों में डिफरेंसेज है जिसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। दिगंबर और श्वेतांबर के बारे में एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमने बात कर लिया है और इससे ज़्यादा अगर कोई होगा तो वो धार्मिक दृष्टिकोण से होगा जिसमें हमको जाना नहीं है, ठीक है। चलिए इनके टेक्स्ट वगैरह के बारे में बात करते हैं, इनके संघ वगैरह के बारे में बात करते हैं। ध्यान रखिएगा इनके संघ में स्त्री पुरुष दोनों को स्थान प्राप्त है। पावापुरी में संघ का निर्माण किया गया था, यहाँ पर देखिए, और उनके संघ का स्थापना कहाँ किया गया था, बौद्ध का सारनाथ में। इनका कहाँ किया गया, पावापुरी में। उनमें भी स्त्री पुरुष संघ में स्थान प्राप्त करते हैं, इनमें भी स्त्री पुरुष संघ में स्थान प्राप्त करते हैं। महावीर के 11 गण विभक्त किया गया था और हर गण जो है ना धर्म प्रचार में भाग लेते हैं, ठीक है। और इनके जो सदस्य है वो दो भागों में दरअसल चार भागों में बटे हैं, जिस जो उपभाग है, जैसे मुख्य रूप से दो है, भिक्षु भिक्षुणी और दूसरा है श्रावक श्राविका। भिक्षु भिक्षुणी, श्रावक श्राविका, 2 2 4 हो गया। तो भिक्षु भिक्षुणी सन्यासी है, जो सन्यास धारण कर लिया वो भिक्षु भिक्षुणी कहलाएंगे, और जो गृहस्थ में रह करके काम कर रहे हैं वो श्रावक श्राविका कहलाएंगे। यानी मेल श्रावक और फीमेल श्राविका कहलाएंगे। मेल भिक्षु होगा, फीमेल भिक्षुणी होगा, लेकिन सन्यास जो होगा वही भिक्षु भिक्षुणी का उपाधि पाएगा, और जो गृहस्थ में रह के काम करेगा वो श्रावक श्राविका होगा। ये एक पॉइंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पे जैन संगति एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और बौद्ध से हम थोड़ा सा रिलेट करेंगे। जैन संगति प्रथम 300 बीसी में हुआ था, उनका प्रथम 483 बीसी में हुआ था। इनका स्थान पाटलिपुत्र है, उनका स्थान राजगृह था। इनके अध्यक्ष स्थूलभद्र था, उनका अध्यक्ष महाकश्यप था। इनका शासक चंद्रगुप्त मौर्य है, उनका शासक अब अजात शत्रु था। ठीक है, भगवान बुद्ध के बारे में बात करते हैं। जैन साहित्य को के 12 अंक का संकलन हुआ, यहाँ पे कोई बात ज्यादा नहीं करेंगे। द्वितीय 512 एडी में बल्लभी में हुआ, अध्यक्ष देवार्धि शर्मा शर्मन, और उनका द्वितीय कौन था? काला अशोक था। कहाँ? वैशाली में हुआ था 383 बीसी में। ये 512 एडी है, उनका 383 बीसी में। उनका तीसरा भी हुआ था, उनका चौथा भी हुआ था। तीसरा हुआ था उनका पाटलिपुत्र में, अशोक राजा थे। चौथा हुआ था कुंडलवन में और कनिष्क राजा था। तो ये बात आप ध्यान में अच्छे तरीके से देखिएगा, भगवान बुद्ध और भगवान जैन को हम रिलेट करके बात कर रहे हैं। जैन लिटरेचर देखिएगा कि ये जैन लिटरेचर को, ये क्वेश्चन एग्जाम का है बहुत बारी, कि जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? आगम। जिस तरीके से उनका जातक बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका आगम बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, भगवान बुद्ध का जातक बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका आगम बहुत इंपॉर्टेंट है। और भगवान बुद्ध का पाली ग्रंथ में, यानी पाली भाषा में ग्रंथों की रचना हुई थी, इनका प्राकृत में ग्रंथों की रचना हुई है। ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बना है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। और उनके कुछ ग्रंथों का नाम है, ये बात यहाँ पे देख लीजिए। इंपॉर्टेंट की बात करें तो कल्प सूत्र है जो भद्रबाहु द्वारा संकलित है, और भगवती सूत्र है जो जैन मुनियों के जीवन का चरित्र है। ये बात आप ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट। और बाकी 12 अंग, 12 उपांग, 10 परिकरण, 4 मूल सूत्र, 2 चूली सूत्र, ये सारे इनके कुछ साहित्य है। इसके ऊपर हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, लेकिन अगर सबसे पुराना साहित्य की बात करें तो 12 अंग है, ओल्डेस्ट है, ओल्डेस्ट लिटरेचर है ऑफ जैन, जैनिज्म। ठीक है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है, तो इस बात को ध्यान में आप रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं शासक कौन कौन से शासकों के द्वारा जैनों को संरक्षण दिया गया। अजातशत्रु, चूंकि ये बौद्ध धर्म का पहला संगति भी करवाए थे और जैनियों को भी साथ दिए थे। उदयन, इसने पाटलिपुत्र की स्थापना किया था। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश के संस्थापक थे। बिंदुसार जो अशोक का बाप था, 3 शादी किया था। संप्रति परदोत अवंती जिसको जॉन्डिस रोग हो गया था, और खारवेल जो कलिंग का राजा था और कलिंग की लड़ाई जो खारवेल के समय में हुआ था वो। तो ये कुछ शासक थे जो जैनों को संरक्षण दिए थे।
संथारा या संलेखना प्रथा की अगर हम बात करें तो संथारा जो है ना जैन धर्म में जीवन को त्याग करने की एक प्रथा है, जिसमें क्या उपवास के सहायता से प्राण को त्यागते हैं उपवास, इसी को संलेखना या संथारा कहते हैं। यानी कि स्वेच्छा से भोजन त्याग कर उपवास द्वारा शरीर का त्याग करने की प्रथा है। संथारा या संलेखना जैनों में शरीर त्याग करने की एक प्रथा है, ठीक है। चलिए, तो हम लोगों ने क्या क्या बात कर लिया, जैन के बारे में बात कर लिया, भगवान बुद्ध के बारे में बात कर लिया और महाजनपद के बारे में बात कर लिया। जैनों से संबंधित थोड़ा सा पॉइंट यहाँ पर दिख रहा है, वो मैं आपको बता दूं कि जैन स्थापत्य के बारे में अगर बात कर ले तो हाथी गुम्फा है, दिलवाड़ा का मंदिर जो सोलंकी राजवंश के ने बनवाया था, बिमल शाह ने, मंत्री थे, माउंट आबू राजस्थान पे, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है। गिरनार मंदिर गुजरात में, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा है। गोमतेश्वर बहुत इंपॉर्टेंट है, बाहुबली का जो श्रवण बेलगोला कर्नाटक में है, चामुंड राय ने बनवाया था इसको। यहाँ महामस्तभिषेक होता है और ये दोनों क्वेश्चन यानी गोमतेश्वर या बाहुबली की मूर्ति कहाँ है, तो कर्नाटक में सबसे पहला पॉइंट, कर्नाटक में कहाँ, श्रवण बेलगोला, ये दूसरा एग्जाम का क्वेश्चन। तीसरा महामस्तभिषेक का जो पूरा का पूरा क्या बोलते हैं रिचुअल्स है, वो कहाँ किसके लिए होता है, तो बाहुबली के लिए होता है या गोमतेश्वर की मूर्ति के लिए होता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको बड़े ध्यान से देखिएगा, मैं इसको रेड कलर से करूंगा मिटाने के बाद, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, खजुराहो का मंदिर हिंदू और जैन धर्म से संबंधित है, तो ये भी बात ध्यान रखिएगा। बल्लभी और भगवान महावीर की मूर्ति सबसे ज्यादा मथुरा कला में बनाया गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दिलवाड़ा का मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन आए हैं तो इसको आप छोड़िएगा नहीं। तो यहाँ पे हम रोकते हैं जैन धर्म को भी और भगवान बुद्ध के बारे में बात कर लिए हमने, महाजनपद के बारे में बात कर लिया। आप अच्छे तरीके से सबको देखिएगा, एक बार कंपाइल कीजिएगा, अच्छे तरीके से मैंने समझाने की कोशिश किया है और मैंने जैन पढ़ाते हुए बुद्ध को पूरा रिवीजन कराया है। तो क्लास में ही रिवीजन हो गया, क्लास में ही पढ़ाया भी है। एग्जाम के क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए और नहीं बने तो हमें कमेंट कीजिए, कमेंट नहीं करते हैं आप, कमेंट कीजिए। Thank you.